A very good evening to all of you. My name is Anoop Upadhyay. आज हम सभी लोग एक और नए टॉपिक को डील करने वाले हैं। बिल्कुल, आज का जो टॉपिक है वह है बच्चों से संबंधित। बच्चों से संबंधित मतलब क्या? मतलब बच्चों के साथ होने वाले अपराधों से संबंधित है। और कौन से टाइप का स्पेसिफिक अपराध है? That is sexual offences. इसीलिए इस एक्ट का नाम है the protection of children from sexual offences act 2012, right. So आज हम लोग इस टॉपिक को डील करेंगे that is related to POCSO act, जिसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं साथियों? POCSO Act बोलते हैं साथ में। <clears throat> यस, चलिए मैं आज ये नए फीचर्स के साथ पढ़ा रहा हूं साथियों, तो थोड़ी बहुत समस्याएं हो तो उसको सामना आपको करना पड़ेगा। चलिए, तो पेन को यस, टेक्निकल टीम साथ साथ हेल्प करते रहें। पेन का जो ले, yes, thank you so much. Okay, so the today's topic is POCSO act 2012, इस नाम से भी इसको जाना जाता है, राइट। देखो आज का जो ये स्पेशल फीचर है ना दोस्तों, स्पेशल को यूट्यूब पर लाकर हम दोनों जगह एक साथ चला रहे हैं, समझ रहे हो ना, कुछ ना कुछ नया करते ही रहेंगे, ऐसे नहीं तो वैसे, वैसे नहीं तो ऐसे। <laughs> चलिए, थोड़ी आवाज तेज कर दो प्लीज। अरे मेरी आवाज नहीं आ रही क्या साथियों? क्या परफेक्ट है या हो सकता है आपका ही वॉल्यूम कम हो मोबाइल का? ओके चलिए, I hope सभी को ऑडिबल विजिबल हो गया। जल्दी बताएं तब क्लास को स्टार्ट किया जाएगा। जल्दी बता दें क्या मैं सभी को ऑडिबल एंड परफेक्टली विजिबल हूं? सर कम है, voice is low, please increase the voice. हाँ जी, जल्दी जल्दी करें, टेक्निकल टीम काम कर रही है, राइट। अभी क्या मेरी वॉइस परफेक्ट है? थम्स अप कर दे अगर यस है तो। देखो आज एकदम गहराई से पढ़ाने वाला हूं इस एक्ट को। कहने का मतलब क्या हुआ, एकदम जीरो से स्टार्ट करूंगा और एकदम सुपर डुपर लेवल पर आपको पढ़ाऊंगा मैं, राइट। चलिए, तो सभी लोग आ गए हैं तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी को मेरी तरफ से जय हिंद एंड जय भारत। Let's start. पहला जो टॉपिक है आज सभी का वो रिलेटेड है POCSO Act से, that is that is section number 1। But मैं क्या ऐसे पढ़ाता हूं कभी कि आपके टॉपिक की शुरुआत ही सेक्शन नंबर 1 से कर दूं? ऐसा कभी नहीं हो सकता। अच्छा, आगे टॉपिक पे स्टार्ट करने से बता दूं, कल मैं आप सभी के सामने निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट को भी लेके आ रहा हूं सुबह 11 बजे। दो एक्ट आपको मेरे साथ होली के पहले कर लेना है। एक तो आपको POCSO Act मेरे साथ करना है दोस्तों, और दूसरा आपको एनआई एक्ट। POCSO Act आज करेंगे, मैं भी अगर जरूरत पड़ गई इसका पार्ट 2 भी लेके आ जाएंगे, कोई बात नहीं। एनआई एक्ट का भी पार्ट 1, एनआई एक्ट का भी पार्ट 1 हम लोग करेंगे और साथ ही साथ इसका पार्ट 2 भी लेके आएंगे। तो एकदम बने रहिएगा बढ़िया से अच्छे से। चलिए, तो एक बार इरेज कर देते हैं इसको। कुछ चीजें हैं जो ऑटोमेटिक आने लग गई हैं दोस्तों, सेलेक्ट करके ही कर देता हूं, अंडू। हाँ जी, प्लीज वेट।
ओके, वैसे डिलीट तो हो नहीं रहा दोस्तों, चलो चलो जो पेन वेन चल रहा है सब देखते रहिएगा, थोड़ा बहुत टेक्निकल इश्यूज हैं इसमें। आई होप यहां तक सभी को क्लियर हो गया। आज pocso act है, कल 4 मार्च को मैं फिर मिलूंगा दोस्तों, 4 मार्च को फिर मिलूंगा, जहां पर मैं आप सभी को 11 बजे सुबह सुबह गुड मॉर्निंग करने आऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं pocso act की क्लास को। वेरी प्रॉब्लम, फुल स्क्रीन है, ओके डन। सो अब स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, okay, that's why it is problematic, right. So आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Protection of children from sexual offences act 2012, POCSO act इसको कहते हैं। हिंदी में इस एक्ट का नाम है लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012, राइट। हिंदी में बता दिया, इंग्लिश में बता दिया। इन दोनों को शॉर्ट में क्या कहते हैं? POCSO act, POCSO act 2012। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगर मैं पूरे एक्ट के स्ट्रक्चर की बात करूं साथियों, हमेशा मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूं। Thank you, thank you Asghar Khan ji. हाँ सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं आप सभी को। हम पहले स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हमारे यहां पर अगर टोटल चैप्टर्स की बात करें कि कुल अध्याय कितने हैं, तो टोटल 9 चैप्टर्स है पूरी बुक के अंदर। और उसके बाद अगर बात करें टोटल नंबर ऑफ सेक्शंस की साथियों, तो कुल 46 क्या है यहां पर सेक्शंस दिए गए हैं। 9 चैप्टर है, 46 धाराएं हैं। वापस बोलो मेरे साथ, जब भी आप यहां पढ़ने आएंगे तो आपको मेरे साथ पढ़ाई के साथ साथ लर्निंग का भी एक मेथड अप्लाई करना पड़ेगा, राइट। अब देखो 9 चैप्टर हैं, 46 46 धाराएं हैं। शेड्यूल की बात करें दोस्तों तो एक ही इसमें क्या है, अनुसूची, जिसको हम कहते हैं शेड्यूल, जो सबसे लास्ट में बेयर एक्ट में दिया होता है। अगली बात, अगर मैं कहूं एक्ट नंबर क्या है, अधिनियम संख्यांक क्या है, तो मैं बता दूं इसका 32 है। मतलब 2012 में 31 कानून बनने के बाद 32वें नंबर का कानून है हमारा pocso act, राइट। फिर आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं साथियों, देखिएगा अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर 1 की। सेक्शन नंबर 1 क्या कहता है, शॉर्ट टाइटल की बात करता है। देखो सेक्शन नंबर 1 क्या कहता है, शॉर्ट टाइटल की बात करता है, जिसको हम कहते हैं संक्षिप्त नाम, ठीक। अब शॉर्ट टाइटल क्या है, pocso act 2012 के नाम से जानते हैं। और शॉर्ट टाइटल तो पढ़ लिया, फिर इसके बाद कॉमा लगा के बेयर एक्ट में लिखा रहता है एक्सटेंट। इसका विस्तार कहां तक है साथियों, ये पूरे भारत पर लागू है, संपूर्ण भारत पर।
फिर तीसरा पॉइंट, ये एनेक्ट कब हुआ या कमेंसमेंट कब हुआ? मैं हमेशा कहता हूं दोनों को साथ में पढ़ा करो, कमेंसमेंट को पहले कभी नहीं पढ़ना, पहले पढ़ो डेट ऑफ एनेक्टमेंट। ये अधिनियमित कब हुआ था, तो डेट ऑफ एनेक्टमेंट का मतलब होता है इसे प्रेसिडेंट की असेंट कब मिली थी। राष्ट्रपति की स्वीकृति की बात की जाए तो याद रखना 19 जून 2012 को, वापस बोल रहा हूं 19 जून, नाइनटीन्थ ऑफ जून 2012 को इसे प्रेसिडेंट की स्वीकृति मिलने के बाद उसी ईयर में ही 2012 में ही चिल्ड्रंस डे के दिन, अरे 14 नवंबर को लागू किया गया। मतलब 14 नवंबर क्या होता है, 14 नवंबर, that is children's day. Yes और no, that is children's day, इसी दिन इसको लागू किया गया। I hope you got my point. यहां तक सभी को क्लियर, यस और नो? अभी तक सिर्फ मैंने सेक्शन 1 बताया है, सेक्शन 1 में कोई समस्या हो तो पूछ सकते हैं आप लोग। I hope Thums up करें अगर आप सभी को क्लियर हो गया कि हाँ जी इसका नाम pocso act है, पूरे भारत पर लागू होता है, 19 जून 2012 को बनकर तैयार हुआ, मतलब प्रेसिडेंट साहब ने साइन कर दिया, और ये जब चिल्ड्रंस डे था उसी के उपलक्ष्य में 14 नवंबर को इसे लागू कर दिया गया। अब देखो साथियों, बच्चों से संबंधित अपराध की बात है तो मैं आज अपने को जब इस एक्ट को पढ़ेंगे तो हमेशा याद रखना, शर्म को दूसरी तरफ रखना है, गंभीरता से पढ़ेंगे विदाउट एनी हेजिटेशन। कैसे भी वर्ड आए आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। I hope अब आप सभी लोग मैच्योर हैं। चलिए आगे की बात करते हैं। सेक्शन 1 के बाद सेक्शन 2 में नहीं आएंगे, अभी इस एक्ट के बारे में डेप्थ में पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा सा मेंस के हिसाब से भी, प्री के हिसाब से भी। तो एक नोट मैंने लगाया है दोस्तों, देखो क्या नोट है। एक अमेंडमेंट हुआ है जिसको हम बोलते हैं लेटेस्ट अमेंडमेंट। क्या बोलते हैं? Latest amendment. अरे बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं इसको? बिल्कुल। जो अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट हुआ है वह 2019 में हुआ है, जिसको हम बोलते हैं POCSO amendment act 2019। Yes और नो? हाँ, जिसको हम क्या बोलते हैं? Okay okay okay, thank you. हाँ, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? POCSO amendment act 2019। Yes और नो? ये लेटेस्ट अमेंडमेंट था जो सबसे अभी जस्ट हुआ है। हाँ, इसका पीडीएफ आप सभी को मिल जाता है, आप लोग को मैं चलो लिंक शेयर कर दूंगा अभी इस क्लास के एंड में, ठीक है। तो POCSO अमेंडमेंट एक्ट 2019 जो जस्ट लास्ट वाला अमेंडमेंट हुआ है उसे एक्ट के पारित करके किया गया, जिसका एक्ट नंबर 25 है। क्यों ये पढ़ा रहा हूं भाई? अरे इसलिए पढ़ा रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में Judiciary में लेटेस्ट अमेंडमेंट के क्वेश्चंस जरूर आते हैं। या तो मेंस में पहला अमेंडमेंट पूछेंगे या लेटेस्ट अमेंडमेंट, बीच वाला गैप को आप रीड किया करिए, लर्न हमेशा लेटेस्ट को करा करिए। तो लेटेस्ट अमेंडमेंट एक्ट जो था वह एक्ट नंबर 25 था, 2019 में हुआ था। इसको कमेंसमेंट या कह सकते हैं डेट ऑफ एनफोर्समेंट, ये वाला, ये वाला जो लेटेस्ट अमेंडमेंट एक्ट 2019 है इसे 16 अगस्त 2019 को लागू किया गया था। यस और नो? 16 अगस्त 2019 को लागू किया गया। अब आगे की बात देखिएगा, मैं कुछ और आपको बताना चाह रहा था दोस्तों, थोड़ा सा रुकिएगा। हाँ जी, अब जैसे इस एक्ट को याद कैसे करना है, बच्चों, बच्चे हमेशा कैसे करते हैं, हंसते रहते हैं, हंसते हैं तो बत्तीसी तो नहीं होती उनके पास, लेकिन वो बत्तीसी जरूर दिखाते हैं। तो एक्ट नंबर इसका क्या है, 32। तो POCSO अमेंडमेंट एक्ट के अंदर, क्योंकि POCSO क्या कर रहा है, बच्चों की हेल्प कर रहा है, तो बच्चे इससे खुश होंगे, जिससे सबकी बत्तीसी दिखेगी। ओके, तो एक्ट नंबर 32 है। अब देखिए इसका मैंने बता दिया। अब दूसरा पॉइंट ध्यान से देखिएगा, मैं आप सभी से इस एक्ट के बारे में क्यों डिस्कस करने आया हूं। 5 मिनट का टाइम लूंगा, मेरे वर्ड्स को आप सुनते रहिएगा। सर डेट भूल जाते हैं, कैसे याद करें? सुबह शाम आप लोग डेट को याद करिए, 3-4 बार सुबह याद करिए, 3-4 बार शाम को, फिर उसके बाद अगले दिन ऐसे ही ये प्रथा 10-15 दिन तक चलाते रहिए, कभी जीवन में आप नहीं भूलेंगे। ठीक है, जब मम्मी पूछे तो एक बार वो, उनको गुड मॉर्निंग की जगह ये, ये आप बोल दिया करिए, अरे 2019 वाला लेटेस्ट अमेंडमेंट कब, 16 अगस्त, ऐसे तो आप लोगों को कभी दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, अभी तक मैंने संविधान को यहां पर इस, इस प्लेटफॉर्म पे डील नहीं किया है, किसी दूसरे पर तो अलग बात है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनो, मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि POCSO Act क्यों आया। सिर्फ सेक्शन सेक्शन पढ़ते जाऊं, पढ़ पढ़ के जिंदगी खराब कर लूं और आपकी भी और मेरी भी, नहीं। आप बात को समझे कि हमें POCSO Act क्यों जरूरत पड़ गया। हमारे पास इंडियन पीनल कोड का इतना बड़ा भंडार है, यस और नो। इंडियन पीनल कोड है हमारे पास, सीआरपीसी है हमारे पास, जेजे एक्ट है हमारे पास, लेकिन हम POCSO क्यों पढ़ रहे हैं? What is the need? बिना POCSO के हमारा काम क्यों नहीं चला? तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, चलो डिस्कस करते हैं वाई POCSO. तो इसका सबसे पहला मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंडियन पीनल कोड में कुछ ना कुछ कमी रह गई। देयर इज समथिंग, कुछ लैकुना था इंडियन पीनल कोड में, उस लैकुना की वजह से नए नए एक्ट का जन्म होता है, बर्थ होता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है साथियों, इंडियन पीनल कोड में अगर देखो आप ब्रॉड माइंड लेके चलोगे तब तो मैं पढ़ा पाऊंगा। आप लोग ऐसा मत सोचिएगा सर ऐसे क्यों पढ़ाते हैं, यही फैक्ट है, ऐसे ही पढ़ाया जाता है और यही तरीका होता है। बाकी तो दूसरे तरीके अंग्रेजी इतनी आती नहीं साथियों। सुनिएगा, POCSO Act क्यों आया, अगर आपसे कोई एग्जामिनर पूछ ले या इंटरव्यू पूछ ले तो आप जवाब ऐसे दे सकते हैं, क्योंकि जो इंडियन पीनल कोड था, आईपीसी कहते हैं 1860, उसके अंदर कमी थी। अब पूछेंगे क्या कमी थी, वहां पर क्या लिखा हुआ है कि अ पर्सन, एक व्यक्ति के साथ रेप कौन कर सकता है, बलात्कार कौन कर सकता है। तो बोला गया यहां पर महिला है ना, महिला के साथ बलात्कार हो सकता है, रेप हो सकता है, पुरुष के साथ रेप नहीं हो सकता। कहने का मतलब क्या मैं बोलना चाह रहा हूं, मैं बोलना यह चाह रहा हूं साथियों कि एक महिला के साथ, मतलब एक, एक मेल जो है वो फीमेल के साथ रेप कर सकता है, फीमेल के साथ रेप कर सकता है, यस और नो।
बिल्कुल मेल फीमेल का रेप कर सकता है, बहुत अच्छी बात, मतलब इस, इस, इस सेगमेंट के हिसाब से। लेकिन गलत बात क्या हो, एक, एक इस, इस एक्ट ने क्या नहीं ऑब्जर्व किया कि क्या एक फीमेल, क्या एक फीमेल मेल के साथ रेप कर सकता है क्या? तो हमारा आईपीसी की माइंड इतना ब्रॉड नहीं है। आईपीसी कहता है नो, सिर्फ एक पुरुष ही महिला के साथ रेप कर सकता है। यस और नो? क्या मैं गलत बोल रहा हूं? नहीं। Any person who ever committed, वहां पर जाके देखिएगा, सिर्फ मेल है जो फीमेल के साथ रेप कर सकता है। महिला जो है, महिला जो है वो पुरुष के साथ रेप नहीं कर सकती। अब मेरी बात आई आगे की। अब बच्चों के साथ अगर रेप हो रहा है, ध्यान से सुनिएगा, हाँ, लेकिन अभी जैसा मामला आया था, बिल्कुल वो कार में चार लड़कियां आई और एक भोले भाले पुरुष को, जो शादीशुदा पुरुष था, उस चार महिलाओं ने उसको किडनैप कर लिया था दोस्तों, और किडनैप करने के बाद उसके साथ रेप किया, उसको गोली वोली खिला दी थी नशे की, और रेप करने के बाद उसको फेंक दिया और चली गई चारों लड़कियां। तो वो पुरुष गया, अपना F I R, F I R दर्ज कराया, बहुत रोया। तो कहने का मतलब क्या आज के जमाने में महिलाएं रेप नहीं कर सकती? ऐसा कहना नामुमकिन है। लेकिन दिक्कत क्या आई साथियों, इस कमी को दूर करने के लिए यह हुआ कि चलो ये महिला पुरुष की बात बाद में करेंगे, इसको क्या आईपीसी को क्या ऐसा नहीं कर देना चाहिए कि दोनों कर सकते हैं, मेल फीमेल के साथ, फीमेल मेल के साथ? तो देखो, अब मैं कानून के अगेंस्ट में बात नहीं करना चाहूंगा, हाँ ये अभी का केस है, मैं कानून के अगेंस्ट में बात नहीं करना चाहूंगा, मैं कानून का इंटरप्रिटेशन कानून के दायरे में रहकर समझाता हूं। ऐसा क्यों नहीं किया गया? मतलब क्या आईपीसी में जेंडर न्यूट्रल मामला है? नहीं, आईपीसी में जेंडर न्यूट्रल मामला नहीं है, पक्षपात है। ये जो ऑफेंसेस अगेंस्ट फीमेल्स हैं, देखो कैसे, अभी मैं बताऊंगा ये सही है, ये, ये नहीं इंक्लूड करना चाहिए। अब क्यों नहीं? अब ऐसा दिल पे पत्थर रख के बोलना पड़ रहा है, बट बोलूंगा कि मेल ही फीमेल के साथ कर सकता है, ऐसा कॉन्सेप्ट क्यों लाया गया आईपीसी में? ऐसी क्या जरूरत पड़ गई, ये वाला कॉन्सेप्ट क्यों इंक्लूड नहीं किया गया? देखो मैं आपको समझाता हूं। Yes, good evening each and everyone. हाँ, आयुष लीलावत मुझे लग रहे हैं, ये वही है क्या जगदीश सर के बेटे? बताइएगा जरूर। देखो IPC 1860, male can commit offences against women. ये आईपीसी का 1860 क्या कहता है? मेल जो है वो ऑफेंस कमिट कर सकता है वुमेन के साथ, ऑफेंस कमिटेड अगेंस्ट वुमेन, ये आईपीसी बात करता है। ऐसा कहीं देखा है क्या? Male committed offence against women तो है, women committed offence against male. Okay, ठीक है आयुष जी, सर को मेरा नमस्ते बोलिएगा। मुझे इलेवेंथ ट्वेल्थ में सर ने पढ़ाया था, बहुत अच्छे टीचर हैं जगदीश सर, जोधपुर में काफ़ी नाम है उनका। उनके ये शायद सुपुत्र हैं या सुपुत्री होंगी, लॉ मेरे से पढ़ती थी ऑफलाइन। चलिए आगे की बात करते हैं। <clears throat> चलिए मेरा नमस्ते जरूर बोलिएगा। देखो जब भी मेरे पुराने टीचर्स का लिंक आता है ना तो मैं घर चला जाता हूँ मेरे सर के यहाँ, जब भी मुझे मेरी याद आती है सर की। चलिए चलिए ओके, अब आगे की बात करते हैं। तो मेल वुमेन के साथ कर सकता है, वुमेन मेल के साथ नहीं कर सकती। अच्छा कौन कौन से ऐसे सेक्शंस हैं, कौन कौन सी ऐसी धाराएं हैं जो सिर्फ और सिर्फ वुमेन के साथ ऑफेंस में इंडल्ज होती हैं? तो तीन सौ चौपन की बात कर लें, तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ छिहत्तर रेप वाली बातें कर लें, पाँच सौ नौ में अभी आप sexual harassment of women at work place act में भी देखा है, पाँच सौ नौ का यूज है, कल पढ़ाने वाला हूं प्लस में। अब इसमें क्या है दोस्तों, पाँच सौ नौ का मतलब होता है किसी को जेस्चर, संकेत के द्वारा, इशारों के द्वारा बदनाम करना। उसको कोई कपड़ा पहन के आया है तो उसको ऊपर से नीचे तक देख रहे हो ऑफिस में महिला को, या किसी बच्चे को ऊपर से नीचे तक देख रहे हो, या आपके देखने का तरीका गलत है, या आप ऐसे वर्ड्स बोल रहे हो कि वो वुमेन एक बार हिचक जा रही है, भाई ये क्या बोल रहा है मेरे के, मेरे को। तो कहने का मतलब पाँच सौ नौ ये सारे के सारे ऑफेंस हैं। Offence against whom? These are the offences against women. अब आगे की बात सुनिएगा, अभी मैं क्यों पढ़ा रहा हूं समझ में आएगा आपको, ये बातें मैं क्यों बता रहा हूं आपको। But now there is a need in the society. अब देखो अगर हम ऐसे ही चलें कि पुरुष ही महिला के साथ अपराध कर सकता है, जब बच्चों की बात आएगी साथियों, क्या कह रहा हूं, जब बच्चों की बात आएगी, चिल्ड्रंस की बात आएगी, तो यहां पर बच्चे मेल भी होते हैं और फीमेल भी होते हैं। यस और नो? बच्चे मेल भी होते हैं और फीमेल भी होते हैं। अब बताओ क्या मेल बच्चे का बलात्कार नहीं हो सकता? होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। किसी भी मेल बच्चा हो या फीमेल बच्चा हो, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, उसका उसके साथ सेक्सुअल ऑफेंसेस कई जगह पर देखने को मिले हैं। अब यहां पर मेल बच्चे के साथ अपराध हो जाए तो आईपीसी, आईपीसी सजा दे सकती है क्या? नहीं। जो, जो ऑफेंस की सजा उसको मिलनी चाहिए थी नहीं देख सकती, क्योंकि मेल जो बच्चा है उसे आईपीसी प्रोटेक्ट नहीं करता है, क्योंकि वो तो क्या कहता है, मेल के साथ बलात्कार हो ही नहीं सकता। इसी कमी को दूर करने के लिए आया हमारा pocso act. pocso act कहता है भैया हम जेंडर न्यूट्रल हैं, अब किसी भी बच्चे के साथ, चाहे बच्चा मेल हो चाहे बच्चा फीमेल हो, इसके साथ कोई भी ऑफेंस होगा that will be punishable under POCSO act. I hope सभी को मेरी बात समझ में अब आई होगी। यस और नो? सभी को मेरी बात समझ में आई कि क्यों pocso act आया? क्योंकि मेल बच्चे के साथ कुछ गलत हो जाए तो उसको रेप की सजा, वो इतना स-, मतलब, अ, कठिन सजा यही एक्ट दिला पाएगा, आईपीसी कुछ नहीं कर पाएगा। आईपीसी ठन ठन गोपाल हो गया था। यस और नो? तो इस कमी को दूर करने के लिए pocso act आया।
डन। अब चलो ये बात तो हमें समझ में आ गई सर कि pocso act क्यों आया, क्योंकि आईपीसी में कमी थी। अब दूसरी बात सुनो, थोड़ा सा मैं इस चीज को, अच्छा यहां पे सुविधा नहीं है, हम्म, pocso, अब मैं आईपीसी की थोड़ी सी बातों को और समझाना चाह रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। मैं आईपीसी की थोड़ी सी और बातों को समझाना चाह रहा हूं। आईपीसी में विमेंस के अगेंस्ट में अपराध हुआ, ठीक। अब इस अपराध के आगे की बात सुनते रहिएगा। आखिर मैं अब अब मैं जस्टिफाई कर रहा हूं आईपीसी को कि आईपीसी गलत नहीं है जी। मैं मैं अपना जस्टिफिकेशन कानून की नजर में, कानून के कटघरे में खड़े होकर मैं कानून को सही बताने की कोशिश कर रहा हूं। कैसे, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ओके पाठशाला जी पी लूंगा। ध्यान से देखिए मैं क्या कह रहा हूं कि आईपीसी ने क्यों इंक्लूड नहीं किया मेल को, क्यों pocso act का आना अलग से सही है। सुनिएगा, मैं ये कहना चाह रहा हूं, there is a need in the society, children को सेफ और प्रोटेक्ट करना अब जरूरी है, क्योंकि जो जो इंसान है वो हैवान बनते जा रहे हैं। आईपीसी में अमेंडमेंट करें या नहीं करें, ये बात उठी थी हमारे लेजिस्लेचर के सामने। ऐसा नहीं है pocso act सीधा ही निकाल दिया। लेजिस्लेचर के सामने ये मुद्दा उठा कि क्या आईपीसी में संशोधन किया जाए, अमेंडमेंट किया जाए, तो बोला गया यस, why not. फिर सोचे अरे नहीं नहीं रुको रुको रुको, अगर आईपीसी में अमेंडमेंट कर दिया तो महिलाओं का तो और दिक्कत बढ़ जाएगा। कैसे पूछो? लेजिस्लेचर डिवाइड्स not to decides है जी, लेजिस्लेचर डिसाइड्स, इसको गलत लिख दिया थोड़ा सा, legislature decides not to amend the IPC as womens are victimized. Legislature ने, जो कानून बनाने वाले थे, उन्होंने कहा कि आईपीसी में बिल्कुल अमेंडमेंट नहीं किया जाएगा। उसका कारण क्यों है? क्योंकि वीमेन्स विक्टिमाइज्ड हैं। वीमेन्स के साथ जो रेप होता है उसमें केवल और केवल 10% केसेस की रिपोर्ट की जाती है, बाकी के केसेस की रिपोर्ट तक नहीं होती है साथियों। 90% महिलाएं, बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं आपको, 90% महिलाएं जो है वो बेचारी चुपचाप बैठ जाती हैं, वो अपनी आवाज को नहीं उठाती हैं। और मैं कहता हूं ये बहुत बड़ा लेकुना है, ये बहुत बड़ा लेकुना है साथियों। मैं आप सभी को कहूंगा, जो महिलाएं, जो बच्चे मेरा एक्ट देखें, अगर उनके साथ गलत होता है, अरे तुम आवाज उठाओ, इतने वकील, इतने पुलिस क्या करेंगे बैठ के, आपके लिए तो है। अब देखिए वीमेन अगर विक्टिमाइज, देखो पहले भी वीमेन्स विक्टिमाइज थी, अभी भी महिलाएं विक्टिमाइज्ड हैं, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? और अगर क्या कर दिया गया, अगर जेंडर न्यूट्रल आईपीसी को बना दिया गया, मतलब वहां पर ऐसा लिख दिया गया, if in IPC gender neutral बनाने के लिए अमेंडमेंट कर दिए जाएं। जेंडर न्यूट्रल का मतलब मेल फीमेल के साथ बलात्कार कर सकता है, रेप कर सकता है, फीमेल भी मेल के साथ बलात्कार कर सकता है, ऐसा अगर बना दे, इसे कहते हैं जेंडर न्यूट्रल बनाना।
अगर जेंडर न्यूट्रल, न्यूट्रल बना दिया जाए देन इन रेप केसेस क्या होगा? Women will report against man, महिला जाएगी कहेगी इस पुरुष ने मेरे साथ रेप किया। फिर क्या होगा? वाइस वर्सा, इसके विपरीत पुरुष भी कह देगा मैंने नहीं किया है, जबकि महिला ही मेरे ऊपर आके गिर गई है और मुझे परेशान कर दिया, मेरे साथ इस महिला ने बलात्कार किया सर, है ना। तो कहने का मतलब क्या हो गया? कहने का मतलब क्या हो गया? Vice versa, man will report against women. पुरुष महिला पे आरोप लगाएगा, महिला पुरुष पे आरोप लगाएगा, वही तू तू मैं मैं। अब देखो, तो इसलिए बोला भैया यहां अमेंडमेंट की जरूरत ही नहीं है, आईपीसी को एज इट इज छोड़ो। For now for the protection of children, यहां बोला गया भाई महिला पहले भी विक्टिमाइज थी, आज भी विक्टिमाइज है, महिलाओं को प्रोटेक्ट करने के लिए कानून सही बना है। नाउ बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए एक नया कानून बना दो। Gender neutral provisions are made and a new act known as POCSO Act 2012 enacted. और एक नया एक्ट बनाया गया जिसको बोला गया POCSO Act 2012, to protect the children, बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए। कहां पर प्रोटेक्ट करने के लिए? To protect the children from male, मतलब एक चाइल्ड को किसी मेल से प्रोटेक्ट करने के लिए, चाइल्ड को फीमेल से भी प्रोटेक्ट करने के लिए, चाइल्ड को अदर चाइल्ड से प्रोटेक्ट करने के लिए, या फिर पोर्नोग्राफी से प्रोटेक्ट करने के लिए pocso act हमारा आया है। यस और नो? अब इसका मतलब समझते हो क्या होता है? बड़े ध्यान से समझिएगा। इसका मतलब होता है <clears throat> अगर किसी बच्चे के साथ, अगर किसी बच्चे के साथ कोई एक चाइल्ड के साथ किसी मेल ने इस बच्चे के साथ रेप किया तो ये मेल भी पनिशेबल होगा। अगर इसके साथ किसी फीमेल ने किया तो ये फीमेल पनिशेबल होगी। अगर इस चाइल्ड के साथ किसी अदर चाइल्ड ने किया, अब वह चाइल्ड चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, तो ये सारे पनिशेबल हैं इसके अंदर। यस और नो? आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए आगे की बात ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है। अब मैं आगे आप सभी को ऑब्जेक्ट पढ़ाऊंगा साथियों, ऑब्जेक्ट क्या है इस एक्ट का, लेकिन तब तक मैं आपका कमेंट देख लेता हूं। कुछ आप सभी लोग बोल रहे थे जो मैं शायद समझ में नहीं आ पा रहा है। <clears throat> हाँ, सभी को यहां तक क्लियर हुआ? कॉन्सेप्ट के लिए मैं यहां आया हूं। देखो बेयर एक्ट तो आपके पास है, आप पूरी रात दिन बेयर एक्ट पढ़ते ही हैं, लेकिन कुछ चीजें कॉन्सेप्चुअल पढ़ा करो, है ना? यस और नो? ओके प्लीज वेट। हाँ जी, तो आगे चलते हैं। अभी तक मैंने आप सभी को पढ़ाया कि दोस्तों कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं, थोड़ा सा एरो को सही करिए। हाँ, अब ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहना चाहता हूं। पूरा करवाना है, ठीक है, मैं दो पार्ट में पूरा करा दूंगा।
Children protected, women protected, what about man? जैसा कि अभी आपने अभी केस बताया, कौन से सेक्शन में जाएंगे वो? देखो आपके लिए मैं सोलंकी जी यही कहूंगा, मैन के लिए यही है, मर्द को दर्द नहीं होता है, मर्द अपना प्रोटेक्शन खुद करे। अभी तक हम आवाज़ उठाएंगे आप और हम मिलके कि मर्द के लिए भी, मैन्स के लिए भी कोई अच्छा कानून आए, लेकिन आईपीसी ने अभी तक प्रोटेक्ट नहीं किया है। सिर्फ मेल में बच्चों को प्रोटेक्शन मिली है, राइट, जो 18 साल से नीचे के लोग हैं। लेकिन दोस्तों आप सभी को बताऊं, जे ही विधि राखे राम ते ही विधि रहिए। मतलब अब ऊपर वाले ने हमको मेल बनाया, जैसे रहना रहिए, अपना प्रोटेक्शन करिए। तभी तो कंपनीज में आपको पता है, एक हमारे मिलने वाले हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, जब उनके सामने कोई महिला गाड़ी लेके आ जाती है, वो एक किलोमीटर पहले ब्रेक लगा देते हैं कि नहीं यहाँ पे अड़ना नहीं भाई, समझो। और ये बहुत अच्छी चीज़ है, समझो यार, महिलाओं का कितना सम्मान मिलता है इन सब चीज़ों से। चलिए आगे की बात करते हैं। अब ध्यान से देखो मैं क्या कहना चाहता हूं, हमें इन सब बातों पे फोकस नहीं करना है। हमें क्या फोकस करना है कि जो pocso act मैंने पढ़ाया आपको अभी, pocso act, देखो ज्यादा इमेज विमेज नहीं लाया मैं। pocso act की एक बात सुनो ना यार, अब pocso act का एग्जाम आता है। <laughs> हाँ हाँ, मैं भी बहुत डरता हूं, मुझे तो सबसे ज्यादा डर लगता है। मैं तो हमेशा सबको कहता हूं दूर रहिए, दूर रहिए, दुरुस्त रहिए। अब देखो मेरी बात, pocso act जो है साथियों 2012, यहां एरो लगेगा, इरेजर दो। ये थोड़ी स्पेशल क्लास की फीचर, unacademy की फीचर्स है साथियों, ये मैं पहली बार इस फीचर के साथ पढ़ा रहा हूं, बाकी ऐसा फीचर्स नहीं होता है। थोड़ी बहुत समस्याएं हैं बोर्ड को यूज करने में, लेकिन कैसी भी समस्या आ जाए क्लास पूरी लूंगा। pocso act 2012 के अब मैं ऑब्जेक्ट की बात करूंगा, ऐसे क्या-क्या ऑब्जेक्ट हैं इस एक्ट के, या मैं बोलूं what about the preamble. Preamble समझते हैं आप, प्रियम्बल क्या है इस एक्ट का, तो ध्यान से देखिएगा। देखो एकदम आराम आराम से पढ़ा रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है आराम से पढ़ाता हूं तो आपको जल्दी समझ में आता है ना, तो <clears throat> ठीक है, ठीक है गौतम जी, अब आप लोग समझ सकते हैं चीजों को। हाँ, love you to Tiwari ji. आगे चलिए, देखो मैं क्या कहना चाहता हूं, ऑब्जेक्ट की बात करते हैं इस एक्ट की। To protect the child children from, बच्चों को इस एक्ट के माध्यम से प्रोटेक्शन देना हमारा उद्देश्य है। बच्चों को कैसा, बालकों को संरक्षण करना, किस प्रकार का संरक्षण देना चाहते हैं। पहला सेक्सुअल असॉल्ट, जो बच्चों के साथ सेक्सुअल असॉल्ट होता है उससे हम बच्चों को ब-, बचाना चाहते हैं। बच्चों के लिए जो सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है उससे, लैंगिक उत्पीड़न से हम बचाना चाहते हैं। पोर्नोग्राफी, जितनी भी अश्लील साहित्य होता है उससे बच्चों को बचाना।
हमारा उद्देश्य है। यस और नो? तो कुल मिला के चिल्ड्रंस को प्रोटेक्ट करने के लिए pocso act आया है। किससे संरक्षित करना है? चाहे वो सेक्सुअल असॉल्ट हमला है, चाहे सेक्सुअली हैरेसमेंट करना है, या पोर्नोग्राफिक अश्लील साहित्य है। Getting my point? अब दूसरा ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, पहला complete, to establish special court for trial. I hope आप सभी को बताऊंगा, सेक्शन नंबर 28 वगैरह में आप जब जाएंगे तो आप जरूर देखेंगे एक विशेष न्यायालय का गठन किया गया है सिर्फ इन मामलों को डील करने के लिए। पेन का कलर चेंज करो, गोले साहब कह रहे हैं पेन का कलर चेंज करो, लो रेड कर दिया। चलिए, हम्म, आई होप आप दिख रहा होगा। हाँ, very good evening, SBN school Jodhpur. Time, time देखो, जब तक ये एक्ट चलेगा मैं हौले हौले से पढ़ाता रहूंगा, आप लोग मेरा इंतजार नहीं करें। जो भी आउट ऑफ ऑफिस हैं सभी को बता दूं, अभी मेरा एक डेढ़ घंटे लेक्चर, जब तक मेरा मन करेगा मैं पढ़ाता रहूंगा, तो आप लोग सभी लोग अपना काम करिए। हाँ, क्या कह रहे हैं प्रगति शर्मा, क्या मतलब है सर, लड़कियां इतनी बुरी होती हैं क्या, या उनको ड्राइविंग? अरे ऐसा नहीं कह रहे हैं जी, लड़कियों को ड्राइविंग आती है, लड़कियां अरे हवाई जहाज चला रही हैं आजकल की लड़कियां। देखो लड़कियां हवाई जहाज सही चला सकती हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि समझो बात को, है ना। चलो, लड़कियां सबसे अच्छी होती हैं, सबसे अच्छा ड्राइविंग जानती हैं, लड़कियां हमारे देश का नाम रोशन कर रही हैं, ऐसा नहीं कहना चाहता हूं, बट एक्सेप्शन की बात करता हूं, आप एज अ होल मत लीजिए, एज अ होल मत लीजिए। To establish special court for trial, trial के लिए पकड़ी गया भाई मेरे को, कहा सर कैसे बोल दिए, अब छोड़ूंगे नहीं तुमको मैं। <laughs> चलिए, हाँ ध्यान से देखिए, स्पेशल कोर्ट का ट्रायल के लिए गठन करना, इंसिडेंटल मैटर आनुषांगिक विषय, इन्हीं दो पॉइंट से संबंधित जितने इंसिडेंटल मैटर होते हैं, अन्य विषय कह सकते हैं, रिलेटेड मैटर, कनेक्टेड मैटर्स, क्या बोल सकते हैं, कनेक्टेड मैटर बोल सकते हैं, कनेक्टेड मैटर्स। आगे चलिए, अगला पॉइंट। अब देखो तीसरा ऑब्जेक्ट के बाद चौथा ऑब्जेक्ट क्या है। चलिए चौथा ऑब्जेक्ट क्या है, आप लोग कमेंट्स पर ध्यान नहीं दें, यहां आ जाए। अब हाँ, लड़के भी ऐसी गलती करते हैं बिल्कुल। आजकल के लड़के दारू गांजा शराब पी के बेवड़े नशेड़ी जितने भी हैं, आप लोग के मन को शांति मिले, जो भी नशेड़ी है, गजेड़ी है, भंगेड़ी है, सब लोग गाड़ी गलत चलाते हैं, रात को गलत चला के लोगों को ठोक देते हैं, तो वो लड़के भी गलत हैं। और कुछ लड़कियां ऐसी हैं जो बिना नशा किए भी गाड़ी चलाती हैं, जो कि विदाउट ट्रेनिंग अगर चलाती है, एक्सीडेंट कर देती, वो भी गलत है। मैं दोनों को गलत कह रहा हूं जो एक्सीडेंट करते हैं। आप लोग इसको क्यों पर्सनल ले रहे हैं यार, आओ पढ़ते हैं। अब देखो, according to article 15 to the constitution, संविधान 15 क्या कहता है हमको? ये कहता है state make special provision for children. अरे 15 का 3 याद करो वो दिन, 15 का आर्टिकल क्लॉज 3, बताओ ये पॉइंट मैं सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं कि बिल्कुल अनु हमारा संविधान भी ये कहता है, हमारा संविधान भी ये कहता है, ध्यान से देखिएगा क्या कहता है कि भैया बच्चों को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, एक स्पेशल प्रोविजन बनाए जाने चाहिए to to protect the children, इनके एजुकेशन के लिए, सब के लिए कानून बना गया है। पांचवा point, the conventions on the right of the child और वॉज एडॉप्टेड। कुछ कन्वेंशंस जो इंटरनेशनल कन्वेंशंस थे, कहां के, by the General Assembly of United Nations in 1989। United Nations के अंदर जो जनरल असेंबली थी, उसी जनरल असेंबली के अंदर दोस्तों क्या हुआ, उसी जनरल असेंबली के अंदर कुछ कन्वेंशंस थे, वो बताता है राइट ऑफ चाइल्ड के बारे में। वो क्या बताता है, बच्चों के अधिकार के बारे में, बच्चों के अधिकार के बारे में बताता है। यस और नो, बच्चों के अधिकार के बारे में बताता है। तो बच्चों, yes yes very nice Deepak Upadhyay, बच्चे सरकारी संपत्ति होते हैं। अरे बच्चे इस देश की संपत्ति हैं, ह्यूमन एसेट्स हैं, हमारे देश को सबसे आगे ले जाएंगे। तो बच्चे जो होते हैं ना, उनको बोला गया जनरल असेंबली में कि बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए भारतवासियों आपने क्या कानून बनाया। तो 2012 के पहले भारतवासी ऐसे थे, अरे यार हमने तो बच्चों के बारे में सोचा ही नहीं। तब जनरल असेंबली की बातों को सुन के जब शर्म आई, तब हमारे देश के कुछ जो कहते हैं ना पढ़े लिखे लोग, उन्होंने क्या किया, डिसीजन लिया कि नहीं भाई अब तो बच्चों के लिए कानून बनाना पड़ेगा, क्योंकि जनरल असेंबली यूनाइटेड नेशंस क्या कह रहा है, बच्चों के लिए राइट्स बना, राइट ऑफ चाइल्ड क्या है आपके देश में, तो इसको फुलफिल करने के लिए pocso act आया। बिल्कुल देश के भविष्य बच्चे हैं, वेरी नाइस, इतने इंटेलिजेंट है आप लोग, बहुत बढ़िया। ऑन 11 दिसंबर 1992, देखो ये 1989 की बात चल रही है, इसी को परिपूर्ण करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए, और ये 11 दिसंबर 1992 को क्या हुआ, the set the set standards to be followed by government of India. एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स था जो बच्चों की सुरक्षा के लिए था, उसको फॉलो किया गया। अब आगे की बात देखते हैं दोस्तों। अच्छा दो पॉइंट रह गया है, प्राइवेसी एंड कॉन्फिडेंशियलिटी को मेंटेन करना छठी बात। सातवीं बात बच्चों के संबंध में, to operate laws in the best interest and well being of the child, बच्चों के हित के लिए और इंटरेस्ट के लिए भी ये कानून बना गया है। आगे की बात, to ensure the physical health, emotional, intellectual and social development of child.
ठीक है। फिर उसके बाद ninth point, to undertake national bilateral and multilateral measures to prevent. अब ये पॉइंट देखो, ये क्या कह रहा है साथियों, बिल्कुल एस आर ए टू का बहुत लोगों ने कमेंट किया है, इस मैं मार्च के महीने में जरूर लेके आ जाऊंगा, आप निश्चिंत रहिए, ओके, सभी से कह रहा हूं मैं। देखो, to undertake national bilateral and multilateral measures, ठीक है, ये नेशनल लेवल पर, बायलेटरल लेवल पर, मल्टीनेशनल लेवल पर मेजर्स लेना है किसी चीज को प्रिवेंट करने के लिए। क्या रोकना चाहते हैं दोस्तों हम लोग? टू प्रिवेंट इंड्यूसमेंट और coercion of child to engage in sexual activity. बच्चों को सेक्सुअल एक्टिविटी में इंडल्ज, इंडल्ज कोई कर रहा है या उनको कोएर्स कर रहा है। कोएर्स का मतलब किसी बच्चे को डरा कर धमका कर बस उसको सेक्सुअल एक्टिविटी में लेके आ रहा है, पॉर्न, पॉर्न वगैरह वीडियोस वगैरह बना रहा है, उसको प्रिवेंट करने के लिए एक्ट आया। दूसरी बात, चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन, बालकों से जो वेश्यावृत्ति करवाते हैं, आप देखेंगे काफी रेड लाइट एरियाज में ऐसा होता है, इवन कई जगहों पर बच्चों को किडनैप करके प्रोस्टिट्यूशन वर्क होता है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी, वेरी गुड, ये भी एक बहुत बढ़िया पॉइंट है। इसमें समझिएगा बात क्या होता है। आजकल एक ट्रेंड चल गया था बीच में, वो ट्रेंड अभी तक चलता आ रहा है कि पोर्नोग्राफी पहले मेल फीमेल मैच्योर से होती थी, लेकिन कई जगह पर कई वेबसाइट्स ऐसी गंदी वेबसाइट है जहां पे आप पोर्नोग्राफी चाइल्ड देखेंगे तो वहां बच्चों के द्वारा ही कराया जा रहा है। मतलब सोचो बच्चों को कितना एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, और इस एक्ट की जरूरत नहीं है, सबसे ज्यादा इस एक्ट की जरूरत है। फिर अगला ऑब्जेक्ट देखो, टू प्रोटेक्ट चाइल्ड फ्रॉम, देखिए ध्यान से, to protect the child from sexual exploitation, इन बच्चों का लैंगिक शोषण से बचाने के लिए, और दूसरा सेक्सुअल एब्यूज से बचाने के लिए। वापस बोल देता हूं, सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन और सेक्सुअल एब्यूज से बचाने के लिए भी इस ब-, इस एक्ट को लाया गया। ये हमारे अभी तक के क्या थे, ऑब्जेक्ट थे। बोलो आया क्या समझ में? दीपक जी टेलीग्राम पर, अ, जो भी आपको अगर चाहिए टेलीग्राम पर आप जुड़ जाइएगा, मुझे आप लिख दीजिएगा कि मुझे ये चाहिए, तो मैं आपको टेलीग्राम के माध्यम से पूरा ई नोट्स शेयर कर दूंगा। यहाँ काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पूरा ई नोट्स, अ, प्रॉपर तरीके से पूरी बुकलेट तैयार पड़ी है, तो आप उसको ले सकते हैं, डोंट वरी, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए, बच्चों से कनेक्ट हो जाइए। आगे चलते हैं, नहीं तो मैं टेलीग्राम का लिंक शेयर करूंगा बाद में। अब देखो pocso act का पूरा रेंज, वो pocso act का पूरा रेंज याद करो मेरे साथ। अभी तक मैंने क्या पढ़ाया, सेक्शन 1 पढ़ाया, और सेक्शन 1 को पढ़ाते हुए ही मैंने पूरे एक्ट की नेचर बता दिया, एक्ट क्यों आया वो बता दिया, बहुत सारी चीजें बता दी। अब सुनो मेरे साथ, मैं थोड़ा रेंज बता दूं पूरा pocso act कितना है। देखो तो pocso act में चैप्टर नंबर कितने चैप्टर है दोस्तों जरा बताओ। अभी जस्ट बता के आया था मैं, pocso act में कितने चैप्टर हैं जल्दी बताओ, जब तक मैं पानी पी लेता हूं। चैप्टर भी बताना है और आपको रेंज भी बताना है ना, अ, मतलब टोटल नंबर ऑफ सेक्शंस और टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स। हम्म, जल्दी बताएं।
बहुत बढ़िया। हाँ देखो टोटल चैप्टर्स की बात करें साथियों तो 9 तो चैप्टर है। वेरी गुड, सभी लोग सही हो, बहुत बढ़िया। मजा आता है जब आप सही आंसर देते हो, दिल गदगद हो जाता है दोस्तों। तो 9 तो क्या है, चैप्टर्स हैं, और धाराओं की बात करें तो 46 सेक्शंस हैं। आगे की बात ध्यान से देखिएगा, मैं क्या कहना चाहता हूं। चैप्टर नंबर 1 जो आपका है that is related to preliminary, yes और नो। प्रिलिमिनरी के जो सेक्शन है उसमें दो सेक्शन आते हैं, 1 एंड 2। फिर बात करेंगे सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन, मतलब बच्चों के खिलाफ क्या-क्या ऑफेंस हो रहे हैं। तो जो सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन है ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, 3 से लेकर 12 तक। इसको भी आज हम पूरा डील कर लेंगे 12 तक तो अच्छे से। ओके, आगे के चैप्टर को देखते रहिए। हम्म, राइट, थैंक यू। चलिए यहां से भी देख सकता हूं, छोड़ो ना चैट वैट क्या करूंगा देख के, मैं पढ़ाने दीजिए।
जवाब आए तो
हाँ, कोई भी कमेंट मैं देख लेता हूं, थोड़ा जूम कर दीजिए।
वो नहीं हो पाएगा, इसलिए वहां से।
हाँ काजल जी कुछ बोल रही हैं, क्या बोल रहे हैं लिख दीजिए। ओके, आप मुझे सिखा दीजिए। अच्छा, ये सब चैट्स हैं जो, अ, स्पेशल क्लास में शुभांगी जी हैं, काजल पल्लवी। हाँ काजल क्या बोल रही हो? ओके <laughs> टेक्निकल टीम बहुत एंजॉय करती है हमारी, और हम भी उनको बहुत एंजॉयमेंट देते हैं, ठीक है। ये एक्ट पढ़ा, ये एक्ट बना रहे थे ना, तो इनको पता नहीं क्या हंसी आती जा रही थी। अरे मैंने कहा भाई ये, ये जीवन है हमारा, हमारे अंग, अंग विच्छेद है, अंग है, इनसे क्यों शर्माते हो आप। चलिए आप जो बोलना चाहें, जे जे एक्ट के नोट्स, अच्छा दे देंगे जे जे एक्ट के नोट्स, ठीक है, डोंट वरी। आगे चलते हैं। अब मैं चलो वो चैट्स भी देखता रहूंगा। से-, अब चैप्टर नंबर 3 की बात करें तो यहां पर, हाँ जय भवानी कैसे हो, 13 से लेकर 15 तक के जो, अ, सेक्शंस हैं वो बताते हैं पोर्नोग्राफिक पर्पस, पॉर्न से रिलेटेड जो चीजें हैं बच्चों के वो। तो पहला प्रिलिमिनरी हो गया 1 से 2, फिर जितने भी सेक्सुअल ऑफेंस, देखो दोस्तों इसमें इस एक्ट में सिर्फ वही अपराध आ रहे हैं that is related to sexual offence, जो उसके लैंगिक सेक्स से संबंधित जो अपराध है वही इसमें कवर होते हैं, ठीक है। अब चलिए आगे की बात करते हैं। हाँ, तो using child for pornographic purpose and punishment, इसके लिए 13 से 15 तक के सेक्शंस है। अब देखो अगर कोई इन अपराध को कमिट करने के लिए उकसा रहा है, अबेट कर रहा है, अरे वही अबेटमेंट जो 107 108 वाला है, अबेटमेंट कर रहा है या अटेम्प्ट टू कमिट कर रहा है, तो 16 से 18 तक के प्रोविजंस आ जाएंगे। और 5 की बात करें तो ये आपके यहां से ही भर भर के क्वेश्चन आते हैं दोस्तों कि क्या प्रोसीजर है, अगर रिपोर्ट होगा केसेस का, मतलब अगर चाइल्ड से संबंधित अपराध हो गया तो किसको रिपोर्ट करे जाकर, बताऊंगा मैं रिपोर्टिंग के को लेके भी। छठे में आपका है procedure for recording statement of the child. बच्चों के जो स्टेटमेंट होते हैं, जो उनके बयान होते हैं, उसको कैसे दर्ज किया जाएगा, 24 से 27 तक को डील करेगा। यह 19 से 23 है, यह 24 से 27 है। फिर उसके बाद स्पेशल कोर्ट्स का गठन, मैंने बताया था सेक्शन 28, 28 से लेकर 32 तक स्पेशल कोर्ट एसपीपी 32 में है। फिर उसके बाद आएगा आपका procedure and powers of special courts and recording of evidence. Evidence की रिकॉर्डिंग कैसे होगी, क्या प्रोसीजर और पावर है इस, इस विशेष न्यायालय का, ये सब आपका 8 में दिया गया है। और 9 में आपके मिसलेनियस प्रोविजंस दे रखे हैं साथियों। I hope ये पूरी चार्ट आपको याद होनी चाहिए। अगर आप ये चार्ट याद नहीं कर रहे हैं तो आप अपने जीवन का एक क्वेश्चन गलत करने के लिए एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं। और हाँ, मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये चार्ट याद रहता है ना साथियों, तो सबसे बड़ी बात क्या है पता है आपको, आप एलिमिनेशन मेथड से भी 4 ऑप्शंस में से 3 को कट कर लेते हैं और एक को राइट करके आ जाते हैं। हम्म, अब आके, आ, आगे की बात करते हैं। देखो सेक्शन 1 और मैंने बेसिक फंडामेंटल सभी कुछ आपको क्लियर कर दिया। I hope यहां तक सबको क्लियर है। अब आगे की बात को ध्यान से सुनिए। अब मैं आपको सेक्शन 2 की बात बताऊंगा। Section 2 is related to definition, yes और no? Section 2 is related to definition. 1 क्या था? Short title, extent and commencement. 2 क्या है? डेफिनेशन से संबंधित है। डेफिनेशन को क्या कहते हैं? परिभाषाएं। अब सुनो मेरी बात, देखो कितना बड़ा चार्ट मैं आपके लिए बना के लाया हूं, जिंदगी पूरी इसमें लगा दी है मैंने, मतलब 15-20 मिनट की। तो अब इसमें देखो डेफिनेशन में क्या बात है, पहले मैं डी लिख रहा हूं, फिर मैं डी ए लिख रहा हूं, फिर उसके बाद मैंने ई लिख दिया, फिर एफ लिख दिया, फिर ए बी लिखा, फिर आई, फिर जे। अरे ये याद करने के तरीके हैं, जीवन भर नहीं भूलोगे, एक बार सिर्फ सुन लीजिएगा। और मेरी बात सुनो, अगर ये चार्ट नहीं समझ में आया तो डरिएगा मत, पहले पूरी एक्ट को पढ़ के फिर ये चार्ट देखना, अपने आप सेक्शंस रिकॉल हो जाएंगे। ध्यान से देखो, देखो मेरी बात को, मैं कहूं अगर कि pocso act के अंदर चाइल्ड को कहां डिफाइन किया गया है, तो जल्दी बोलो चाइल्ड कहां पर डिफाइंड है दोस्तों pocso act में। साथ बनाते रहिए कमेंट बॉक्स में। स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए स्क्रीनशॉट, याद रखेंगे आप भी यूपीएससी। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, I hope आपने ले लिया होगा। अब देखो बात को मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जो डी होता है, डी में चाइल्ड दिया हुआ है दोस्तों, चाइल्ड का मतलब होता है बालक। तो अगर मेरा क्वेश्चन होगा बालक कहां पर डिफाइंड है, आप बोलोगे डी में डिफाइंड है, मुझे खुशी होगी, आपको भी होगी। अब सुनो, चाइल्ड के साथ चाइल्ड का जो पोर्नोग्राफी हो रहा है, इसके जस्ट पता है चाइल्ड पोर्नोग्राफी पहले नहीं था, इसको बाद में जोड़ा गया। तो डी ए किससे संबंधित है? चाइल्ड के पोर्नोग्राफी से, बालक संबंधी अश्लील साहित्य।
ठीक है, डिफाइंड है। तो डी में चाइल्ड डिफाइंड है, डी में इसी चाइल्ड से संबंधित जो पोर्नोग्राफी वो डिफाइंड है। आगे की बात, डी के बाद, डी के बाद ई पढ़ना है। ई में क्या है दोस्तों, डोमेस्टिक रिलेशनशिप क्या होता है, मतलब इसका हम अभी मीनिंग पढ़ेंगे, एक एक को हम अच्छे से डील करेंगे। डी ई में, ई में क्या है, डोमेस्टिक रिलेशन। अब ई के बाद आता है एफ, यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज से। एफ का मतलब होता है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, यस और नो? पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, प्रवेशन लैंगिक हमला। ध्यान से समझिएगा, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट मतलब आप अपराध कर रहे हैं, इसको आप सेक्शन तीन के साथ पढ़ सकते हैं। किसके साथ? सेक्शन तीन में भी इसके बारे में जिक्र किया गया, अभी पढ़ाऊंगा मैं। अब अगर ये पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट एफ में आ गया, एफ के बाद सब भूल जाइए, एफ के, एफ में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है। अब बात करते हैं आई का। आई के अंदर क्या है, सेक्सुअल असॉल्ट, लैंगिक हमला। दो वर्ड याद रख लो, दो चीज याद रख लो। एफ में क्या है दोस्तों, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। आई में क्या है दोस्तों, सेक्सुअल असॉल्ट। आई के बाद जे में क्या है, सेक्सुअल हैरेसमेंट। यस और नो, सभी को क्लियर आई होप। अरे इतनी सी बात याद नहीं रह जाएगी क्या? इतनी सी बात देखो, एफ में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है, आई और जे में क्या है, सेक्सुअल असॉल्ट, सेक्सुअल हैरेसमेंट। अरे सेक्सुअल असॉल्ट, सेक्सुअल हैरेसमेंट, आई और जे। आई अब सभी को क्लियर। सेक्शन वेक्शन छोड़ दो, अभी डेफिनेशन याद करते हैं सब, ग्यारह बारह सब बताऊंगा अभी। ध्यान से देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप सभी को। पहले मैं सिर्फ डेफिनेशंस टिप्स पे लर्न कराना चाहता हूं सात मिनट में, प्लीज आप लोग डेफिनेशन पे फोकस करें, बाकी सारी चीजें छोड़ दीजिए। एफ में क्या दिया है, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। इसी एफ के संबंध में आई और जे हैं। आई में सेक्सुअल असॉल्ट और सेक्सुअल हैरेसमेंट, आई और जे हो गया। फिर देखिए मैं कहना क्या चाहता हूं, ये जो आपका पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है इसी के संबंध में एग्रावेटेड आ जाएगा और इसके संबंध में भी एग्रावेटेड आ जाएगा। यस और नो? अरे यस और नो, समझे कि नहीं समझे? मतलब अगर यही penetrative sexual assault aggravated form में चला जाए तो वो कहां पे आएगा, सेक्शन टू क्लॉज ए में आएगा। मतलब एफ में सर दिखाई नहीं दे रहा है क्लियर, नहीं आप अपना वो क्या कहते हैं एचडी में जाइए तब दिखेगा, क्योंकि छोटे वर्ड्स हैं, चार्ट है ये। देखो सिंपल सी बात, एफ में क्या दिया गया है, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। एफ का एग्रावेटेड फॉर्म, डेंजर फॉर्म कहां पर दिया गया है, ए में दिया गया है। तो एफ का डेंजर फॉर्म ए में है और ये जो आई है, आई का डेंजर फॉर्म कहां है, बी में, एग्रावेटेड फॉर्म। तो कहने का मतलब क्या हुआ साथियों, कहने का मतलब हुआ एफ जो होता है वो बताता है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, और इसी का जो एग्रावेटेड है, क्या बोल रहा हूं, एग्रावेटेड है, वो कहां पर दिया गया है, सेक्शन टू क्लॉज ई के अंदर।
फिर दूसरी बात, अगर मैं एफ के बाद एक और पॉइंट था, क्या पॉइंट था? सेक्सुअल असॉल्ट, जो आई में दिया गया है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? एफ के बाद आई, आई में क्या दिया गया है दोस्तों? Sexual assault. सेक्सुअल असॉल्ट का एग्रावेटेड फॉर्म, इसका भी एग्रावेटेड कहां दिया गया है? इसके लिए मैं क्या लिख सकता हूं? टू बी लिख सकता हूं। बोलो समझ में आया दोनों सेक्शन? अभी एग्रावेटेड का बहुत शानदार मतलब बताऊंगा मैं, थोड़ा धैर्य रखिए, एक साथ कैसे बताऊं, अभी मेरे को थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा आपको भी। एग्रावेटेड मैं पूरा अच्छे से बताऊंगा, जीवन भर नहीं भूलोगे। तो एग्रावेटेड का मतलब गंभीर, ठीक। अभी ये समझिए, ऑल इंडिया स्टेट का है, तो कुल मिला के पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट एफ में है, जिसका एग्रावेटेड फॉर्म टू ए में दिया गया है, और आई के अंदर सेक्सुअल असॉल्ट है जिसका एग्रावेटेड टू बी में दिया गया है। तो कहने का मतलब एफ और आई का एग्रावेटेड फॉर्म ए और बी में दिया गया है। आगे की बात, अब इसके बाद अगले सेक्शंस की तरफ मूव ऑन करेंगे। ये सब आप इरेज करके लिख लीजिएगा, ये चार्ट पूरा आपको याद होना चाहिए एज इट इज, यस और नो। पूरा चार्ट याद कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे आप लोग? कोई दिक्कत? डी में चाइल्ड, सुन लो, डी में चाइल्ड, डी ए में चाइल्ड पोर्नोग्राफी, ई में डोमेस्टिक रिलेशनशिप, एफ में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। एफ का जो एग्रावेटेड फॉर्म है वो कौन है? ए। एफ का एग्रावेटेड फॉर्म ए, यस और नो। और आई का एग्रावेटेड फॉर्म बी। एफ और आई में क्या है? इसमें पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है एफ में, आई में सेक्सुअल असॉल्ट है। अच्छा जी, क्या जे का भी ऐसा ही होता है क्या सेक्सुअल हैरेसमेंट का? नहीं, इसका कोई एग्रावेटेड फॉर्म नहीं होता, ये अकेला है अपने आप में। अब चलो आगे की बात। हाँ जी, फॉन्ट साइज और बड़ा करो, ठीक है, ब्लैक पर व्हाइट इंक यूज कर लूंगा। ओके आरू जी, ठीक है, डन। अब देखो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, जो जो सेक्शंस डेफिनेशन में रह गए थे इनको क्या मैं डेप्थ में समझाऊं? इन सभी को डेप्थ में समझाऊं? नहीं, इनको मैं डेप्थ में नहीं समझाऊंगा, उसका कारण है बाद में बताऊंगा। अभी इस चार्ट को समझने मत बैठिए, अपने नोटबुक में लिख लीजिए। इस चार्ट को जब आप एक एक को डील कर लेंगे ना तो आपको चार्ट इजी लगेगा। अभी आप सिर्फ लिख के रखिएगा, है ना। अब सुनिए, अभी तक मैंने सी नहीं बताया, मैं सीधा स्टार्ट कहां हुआ? ए और बी मैंने बता दिया। ए और बी क्या है बताइए जरा, ए और बी क्या है दोस्तों? अगर मैं, मैं इन जनरल आपसे पूछूं ए और बी क्या है, ए और बी क्या है? एग्रावेटेड है। ए और बी क्या है? एग्रावेटेड है। तो यहां मैं लिख सकता हूं एग्रावेटेड।
ये सिर्फ लर्न करा रहा हूं आपको, कॉन्सेप्ट नहीं समझा रहा हूं, ठीक। अब एग्रावेटेड किसका है? ये वाला एफ का एग्रावेटेड है और ये वाला आई का एग्रावेटेड है। एफ क्या है? पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है। आई क्या है? सेक्सुअल असॉल्ट है। बोलो कितना इजी लग रहा है अब आपको? डन। अब आगे चलते हैं। अब देखिए, अब सी पॉइंट है आर्म्ड फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। डी में आइए चाइल्ड। चाइल्ड का मतलब क्या होता है? It means any person below the age of 18 years, ऐसा बालक जो 18 साल से छोटा है। बाद में ले लीजिएगा, रिकॉर्डिंग आपके पास ही रहेगी सोनिया शर्मा जी। हाँ, ऐसा बालक जिसकी एज 18 ईयर से कम है वह बालक क्या कहलाएगा? चाइल्ड कहलाएगा। अच्छा एक बात सुनिएगा, जेजे एक्ट के अंदर भी, क्या कह रहा हूं, जेजे एक्ट के अंदर भी चाइल्ड को डिफाइंड किया गया है। जेजे एक्ट के अंदर भी चाइल्ड को डिफाइन किया गया है। जरा बता सकते हैं जेजे एक्ट में चाइल्ड कहां डिफाइंड है? सबको मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया था, सबको। Section number 2 sub section number 12, क्या मैं सही हूं? और अगर बात करें POCSO Act के अंदर, POCSO Act के अंदर चाइल्ड को, अब POCSO Act की बात कर लेते हैं। POCSO Act के अंदर चाइल्ड को कहां पर डिफाइंड किया गया है? तो आप क्या लिखेंगे? सेक्शन 2 सब सेक्शन डी। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? दोनों एक्ट बता दिए मैंने, भूलना मत। हाँ, नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, याद तो कर ही सकते हैं ना दोस्तों, याद तो हम कर ही सकते हैं। हाँ बहुत बढ़िया, शानदार, ओके। अब देखो आगे की बात करते हैं। ये हो गया डी तक की बात। अब आगे की बात करेंगे। डी ए में क्या है? Child pornography. डी ए में क्या है दोस्तों? Child pornography. Child pornography क्या होती है? हाँ, चाइल्ड पोर्नोग्राफी क्या होती है? It means any visual depiction of sexually explicit conduct involving a child which include photograph. किसी बच्चे का आप नग्न अवस्था में, अर्धनग्न अवस्था में आप फोटो लेते हैं, दैट इज चाइल्ड पोर्नोग्राफी। आप कोई उसका वीडियो कैप्चर करते हैं नहाते हुए या गलत काम करवाते हुए। डिजिटल और कंप्यूटर जनरेटेड इमेज, आप उस बच्चे का फेस रख के पूरा उसको न्यूड कर दे रहे हैं, मतलब कोई भी कंप्यूटर जनरेटेड हो, ठीक है। Image created, adapted, modified but appear to depict a child. तो ये सब काम आपका चाइल्ड पोर्नोग्राफी के अंदर आएगा, बालक संबंधी अश्लील सामग्री, अश्लील साहित्य। क्लियर सभी को? क्या गायब हो गया भाई? हाँ, आगे की बात, ई की बात करते हैं, डोमेस्टिक रिलेशनशिप। अब ये चीज आपको क्यों पढ़ना जरूरी है? ये जब चीज आप पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा एग्रावेटेड का मीनिंग। एग्रावेटेड का मीनिंग को समझने के लिए आपको ये डेफिनेशन को समझना बहुत जरूरी है दोस्तों।
देखो ये क्या कहता है डोमेस्टिक रिलेशनशिप का मतलब, it shall have the same meaning as assigned to it in clause of section 2 of, uh, protection of uh, women from the domestic DV Act. अरे ठीक है, डीवी एक्ट आई होप आप सभी ने पढ़ा होगा। किसने किसने पढ़ा है डीवी एक्ट? नहीं पढ़ा टेंशन मत लीजिए, इसी महीने में डीवी एक्ट का भी लेक्चर लेके आने वाला हूं। क्या कह रहा हूं, इसी महीने में डीवी एक्ट का भी लेक्चर आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूं। तो ध्यान से देखिएगा, जैसा कि मैं बेयर एक्ट को भी ओपन कर लेता हूं, आप सभी डीवी एक्ट में आ जाइए जल्दी से। <clears throat> तो डी, अ, माफ कीजिएगा, डोमेस्टिक रिलेशनशिप ई में दिया गया है, राइट। तो अगर मैं कहूं डीवी एक्ट, किसी ने बी लिखा था, मैं मेरे हिसाब से सेक्शन 2 क्लॉज एफ है क्या, एक बार चेक कर लेना भाई। डीवी एक्ट के अंदर domestic relationship shall have the same meaning as given in DV Act under section 2 clause F। क्या है क्या, चेक करिए तो जरा, जिन्होंने पढ़ा है, यस और नो, आई होप सभी ने पढ़ा होगा। ओके, तो डीवी एक्ट का, अ, मीनिंग जो सेक्शन 2 क्लॉज एफ में दिया गया है, हाँ बी में चाइल्ड डिफाइन है, डोमेस्टिक रिलेशनशिप शायद इसी में है, बिल्कुल आप सही हैं, टू एफ में, ठीक है। तो डीवी एक्ट 2005 के अंदर टू एफ के अंदर दोस्तों जो डोमेस्टिक रिलेशनशिप की मीनिंग दी गई है वही मीनिंग हम लेंगे। अब चलो बाद में देखेंगे क्या ली है। जी में प्रेस्क्राइब्ड है, प्रेस्क्राइब्ड का मतलब प्रेस्क्राइब्ड बाय रूल्स होता है। आगे रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस का मतलब क्या होता है, जो आपने religious institutions prevention of misuse act 1988 के अंदर पढ़ा था, वही सेम मीनिंग आपको यहां पर भी धार्मिक संस्था का लिया जाएगा, ठीक है। के के अंदर शेयर्ड हाउस होल्ड है। शेयर्ड हाउस होल्ड क्या होता है? It means a household where the person charged with the offence lives और has lived at any time in domestic relationship with the child. मतलब साझी गृहस्थी का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। साझी गृहस्थी से, साझी गृहस्थी से क्या मतलब होता है? ऐसी गृहस्थी अभिप्रेत है जहां अपराध से आरोपित व्यक्ति बालक के साथ घरेलू नातेदारी में रहता है या फिर किसी समय पर वह रह चुका है। मतलब आपने देखा होगा कई बार कि किसी चाचा ने अपनी, अ, उसके साथ गलत किया बच्चे के साथ, है ना, किसी मामा ने भांजी के साथ गलत अपराध किया, तो ये हम कह सकते हैं they are in shared household because वे उसके साथ रह चुके हैं या पहले रह रहे हैं। अगर उस बच्चे का जानकार ही अगर कोई अपराध करता है तो यह एग्रावेटेड कहलाता है। आई होप समझ में आया होगा। आगे की बात थोड़ा स्पीड मेंटेन करते हैं अब। चलिए, स्पेशल कोर्ट 28 में है और, अ, एल में स्पेशल कोर्ट है, एम में स्पेशल पब्लिक एसपीपी कहते हैं इसको, स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो 32 में है। इसको हम लेटर ऑन स्टेज पर देखेंगे, बस आप डिफाइंड का नाम याद रखिएगा। अब देखो एक सेक्शन 2 का, सेक्शन 2 का क्लॉज 2 बहुत प्यारी बात कहता है साथियों। कैसी प्यारी बात कहता है?
The words and expression used, जो यूज्ड हुआ है यहां पर, यूज्ड हेयर इन, मतलब इस पॉक्स, हेयर इन का मतलब used, used in POCSO act, used in POCSO act, कोई भी ऐसा वर्ड जो pocso act में यूज हुआ है and not defined, but, but वो डिफाइंड नहीं pocso act में, कोई भी ऐसा वर्ड जो pocso act में यूज हुआ है बट pocso act में डिफाइंड नहीं है, but defined in following acts, कौन कौन से एक्ट? आईपीसी के अंदर डिफाइन किया गया है, सीआरपीसी के अंदर डिफाइन किया गया है, जेजे एक्ट के अंदर डिफाइन किया गया है, आईटी एक्ट के अंदर डिफाइन किया गया है, तो उनका यही मीनिंग लिया जाएगा, इसी एक्ट का मीनिंग लिया जाएगा। यस और नो, सभी को क्लियर? अगर कोई वर्ड pocso act में यूज तो हो रहा है बट pocso act में डिफाइंड नहीं है, तो उसका मीनिंग हम कौन सा लेंगे? उसका वही मीनिंग लेंगे जो आईपीसी, सीआरपीसी, आपका जेजे एक्ट और आपका आईटी एक्ट में बताया गया, वही मीनिंग लिया जाएगा। फिर देखिए, फिर से एक चार्ट आया, देखो अब इसमें थोड़ा बहुत आपको कलरिंग की प्रॉब्लम आ रही होगी, यस और नो, कि प्रॉपर विजिबल है, जरा देख लीजिए। टाइपिस्ट के लिए गाना याद आता है, जरा देख मेरा दीवानापन, मतलब कितनी उसने मेहनत करी होगी। ओके, लेकिन कुछ ज्यादा तो नहीं कर दी दोस्तों, सभी को प्रॉपर विजिबल है? चलो पढ़ाना स्टार्ट करता हूं। चैप्टर नंबर हमने अभी तक, दोस्तों ध्यान से देखिएगा मेरी बात को, हमने अभी तक pocso act के अंदर, pocso act के अंदर हमने क्या क्या किया? pocso act के अंदर साथियों हमने क्या किया हमने, हाँ pocso act के अंदर हमने सबसे पहले section, no no no, POCSO act के अंदर हमने क्या क्या पढ़ा, पहले अपने आप को समराइज करो जीवन में, ऐसा नहीं पढ़ते चले जा रहे हो। हमने अभी तक स्ट्रक्चर को पूरा पढ़ा, रेंज जिसको हम कहते हैं, स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं साथियों, रेंज। हमने पूरे रेंज को देखा, यस और नो। फिर उसके बाद pocso act के अंदर और हमने क्या पढ़ा, हमने दूसरी चीज ये पढ़ी है दोस्तों कि कॉन्सेप्ट, क्यों pocso act बना, वाई, कॉन्सेप्ट पढ़ लिया। तीसरी चीज हमने साथियों क्या पढ़ा, pocso act के संबंध में हमने ये पढ़ा कि ऑब्जेक्ट क्या है, क्या उद्देश्य है हमारे pocso act का, यस और नो। फिर हमने ये पढ़ा pocso act के अंदर सेक्शन वन के बारे में पढ़ा और सेक्शन नंबर टू के बारे में विद चार्ट हमने डिस्कस किया। अब हम साथियों या स्टार्ट करने जा रहे हैं, इतना होने के बाद चैप्टर नंबर टू की स्टार्टिंग करने जा रहे हैं, जो कि रेंज बता देता हूं सेक्शन नंबर तीन से लेकर बारह तक को डील करेगा। और इसको अगर आपने पढ़ लिया तो आपको हर वर्ड का मीनिंग अपने आप याद हो जाएगा। हाँ जी प्रेम राजपूत, ये इसको प्रियम्बल भी कहते हैं, इसको प्रियम्बल भी कह सकते हैं, आप सही हैं।
चलिए स्टार्ट करें। देखो यार, थम्स अप नहीं करते हो आप लोग, ऐसे अंगूठा दिखाया करो आज के जमाने में। अगर आपने अंगूठा दिखाया मतलब सर जोश में, यस और नो। तो जल्दी से एक बार अंगूठा दिखा दीजिए, ताकि जीवन में अंगूठा मत किसी को दिखाइए, बस पढ़ते टाइम अंगूठा दिखाइएगा, है ना। तो जल्दी से आप लोग अंगूठा दिखाइए, तब मैं क्लास को आगे स्टार्ट कर सकता हूं। हम्म, ओके, इसको तो समझाता हूं। ये बहुत बढ़िया प्यारा चार्ट है, इसको समझना जरूरी है। समझ में आ जाए ठीक है, वरना टेंशन मत लीजिएगा। सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन, बालकों के खिलाफ, बालकों के विरुद्ध लैंगिक अपराध, ये बताया गया है 3 से लेकर 12 तक के प्रोविजंस में। हम्म, ये बताया गया है 3 से लेकर 12 तक के प्रोविजंस के अंदर। अब मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं, आप लोग जब 3 से 12 तक का बेयर एक्ट खोलेंगे ना, तो उसमें 5 पार्ट है, A B C D E. अरे है कि नहीं है? जरा देखिए तो, जरा देखिए, 5 पार्ट है या नहीं है? बेयर एक्टवा लेके बैठे पड़ा था, बेयर एक्टवा लेके बैठो, मतलब बेयर एक्ट लेके बैठा करो जब भी मेरा लेक्चर हो, आपको बहुत हेल्प मिलेगा। तो बेयर एक्ट में जब सेक्शन 3 से 12 तक आप प्रोविजंस खोलोगे तो आप देखेंगे ए लिखा हुआ है, हाँ बिल्कुल। तो जब आप 3 से, click on timer to extend the class, please थोड़ा रुके वरना क्लास एंड हो जाएगा, टेक्निकल टीम को बुला लूं, फिर से कुछ समस्या आ जाती है। हाँ ओके, लेट्स स्टार्ट। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि 3 से 12 तक के जो प्रोविजंस हैं उसको मैं डील करता हूं। Click on timer to extend the class, this is any issue, no problem, 1 घंटा एक्सटेंड कर दो। अब चलिए आगे की बात करते हैं। सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन, इसका मतलब क्या होता है? बालकों के विरुद्ध लैंगिक अपराध। चलिए लैंगिक अपराध कैसे हो सकता है? 5 पॉइंट है साथियों, 5.5 अपराध, A B C D E. A जो है ना, ए का संबंध यहां से है। ए का मतलब क्या है? पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। जरा दिखा देता हूं आपको, कंफ्यूज नहीं हो आप लोग। देखो ऐसे है, ए पॉइंट क्या है? Penetrative sexual assault and punishment therefore. ऐसा लिखा है कि नहीं लिखा है? अरे बताओ भाई। पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट मतलब इसको हमने डिफाइन, अब बताओ तुमको याद आएगा कि नहीं आएगा दोस्तों? बताओ पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कहां डिफाइंड है? पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कहां पर डिफाइंड है?
एक्सटेंड कर लो।
एक्सटेंड कर रहा हूं सर, है भाई,
ऊपर आ रहा है लिखा हुआ। ऊपर आ रहा है लिखा हुआ।
अरे कहां ऊपर नीचे करवा रहे हो यार?
सेटिंग में जाना उस पर
यहां पर सेटिंग्स,
class time time is up, इस पर क्लिक करो।
नहीं हो रही क्लिक। दो दस मिनट बाद आ जाएगा, उस पर वो कर सकते
चलिए ओके, यहाँ पर आ जाएगा ना, ठीक है।
हाँ।
जेही विधि राखे राम तेही विधि रहिए, ठीक है। तो यही दिक्कत है सर, इतना टेक्निकली बना दिया गया है, पढ़ाने में जितनी समस्या नहीं है उतना इसको डील करने में है। कोई बात नहीं, आएंगे फिर से। हाँ, ये याद दिला दीजिएगा जब यहाँ एंड होने वाला हो। चलो, तो सबसे पहले मैं 3 से 12 तक के प्रोविजंस को बताता हूं जो कि चैप्टर नंबर 2 को डील करता है। चैप्टर नंबर 2 ती, ती, जो 2 है इसके अंदर 5 पॉइंट है, ए बी सी डी और ई। अभी एक को बताऊंगा तो बाकी सारे समझ में, ए, समझ आइएगा। देखो, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट जो है वो कहां पर डिफाइंड किया गया है? टू एफ में, टू एफ में, टू एफ में। नो, ऐसे नहीं मिटेगा, ये ऐसे मिटेगा। अब कहानी बदल गई है, जज्बात बदल गए हैं। टू एफ में, टू एफ में डिफाइंड किया गया है और डिफाइंड है ये दोस्तों, याद रखिएगा, बेयर में लिख दो जाके वहीं पर। टू एफ में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट डिफाइंड है। अब पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट होता क्या है, क्या मतलब है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट का? हाँ <laughs> okay girl, Dakshi good girl. अच्छा, आप गुड गर्ल हैं, बोलो आया क्या समझ में? आप लोग देखो, ये जो लाइन लिखी है ना, इसमें बहुत बड़ा मामला है, अभी मैं आपको बताऊंगा। बोलो आया क्या समझ में, एक मामला बड़ा है। देखो, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कहां डिफाइंड है? टू एफ में। सेक्शन 3 क्या बोलता है साथियों, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट होगा क्या, और सेक्शन 4 क्या बोलता है, इसकी पनिशमेंट क्या होगी, इसकी सजा क्या मिलेगी, इसका दंड क्या होगा। तो बोलो सेक्शन 3 सेक्शन 4, अरे सेक्शन 3 सेक्शन 4, सेक्शन 3 में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कैसे होगा, क्या है, फिर इसकी सजा कहां पर है, 4 में। याद हो गया, section 1 short title extended commencement, section 2 definition, section 3 में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, सेक्शन 4 में इसी का सजा। यस और नो, सभी को याद हो गया ये 4 सेक्शन। अब देखिए, अगर मैं बोलूं पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। अभी लिखा गुड गर्ल ने कि बोलो आया क्या समझ में, तो मेरे एक मैथ्स के टीचर थे, जब मैं मैथ्स पढ़ता था, मैंने क्या ट्वेल्थ में जिद में मैथ्स ले लिया था, तो मुझे जब एक सर थे पढ़ाते थे ऑफलाइन बैच में, तो वो पूरा क्वेश्चन वहाँ बता देते थे, अपने पास वो नोट्स दे देते थे, और धीरे से आते थे क्वेश्चन नंबर 3 ऐसे लिखते थे सॉल्यूशन, फिर लिख देते थे 25, 25, फिर बोलते थे बोलो बेटा आया क्या समझ में। रोज परेशान हो गया, रोज परेशान हो गया, 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए, 10 दिन हो गए।
फिर हमने कहा ऐसे तो जिंदगी बहुत खराब हो जाएगी, नरक हो गई जिंदगी। तो जब अगले दिन वो वापस से आए, फिर से लिखा उन्होंने क्वेश्चन नंबर मान लो 10, सॉल्यूशन लिखा, जैसे मान लो लिख दिया 22, जैसे ही लिखा उन्होंने उसके पहले ही मैंने बोल दिया कि बोलो बेटा आया क्या समझ में। <laughs> तो उसके बाद वो सर आधे घंटे तक नहीं पढ़ाए, पूरे बैच में सबको ढूंढा कौन है ये जो बोला ऐसे। तो मतलब मैं इतना परेशान हो गया था कि बोलो आया क्या समझ में, अरे क्या आया समझ में, एक्सटेंड द क्लास, अच्छा बताते भी नहीं एक्सटेंड करना है। तो वही स्थिति है। देखो मैं, मैं इसी हिसाब में बहुत प्रताड़ित हुआ हूं अपने जीवन में टीचरों से, लेकिन मुझे बहुत अच्छे टीचर्स भी मिले हैं, ये ऊपर वाले का सौभाग्य है। लेकिन कुछ टीचर्स बहुत ही शानदार कैटेगरी के भी थे, बस आया क्या समझ में, नहीं आया। अब आगे की बात करते हैं। तो 3 में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है, प्रवेशन लैंगिक हमला। फिर उसके बाद 4 में उसकी दंड दी गई है। अब देखो 3 और 4 को समझते हैं जरा, जरा 3 और 4 को समझते हैं। आजा भाई, हाँ देखो सेक्शन नंबर 3 को मैंने चार्ट से भी समझा दिया। देखो सेक्शन नंबर 3 को मैंने चार्ट के फॉर्म में समझा दिया। पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, प्रवेशन लैंगिक हमला क्या होता है। देखो 4 पॉइंट अगर आप समझ जाओ तो यही पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट होता है। यस नो। देखो पहला होता है पेनिट्रेट्स। कोई व्यक्ति, अभी देखो ये गंदे गंदे वर्ड्स आएंगे बट मुझे पढ़, पढ़ाना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, इसमें डाउट मत रखिएगा। कोई भी व्यक्ति पेनिट्रेट करता है, इंसर्ट करता है, मैनिपुलेट करता है, मतलब इसका क्या हुआ, कोई भी व्यक्ति सेक्सुअल ऑफेंस करते टाइम किसी भी बालक को, बच्चे को पेनिट्रेशन करता है या उसके अंदर कुछ इंसर्ट करता है उस बालक के अंदर, या मैनुपुलेट्स का मतलब होता है अभिचालन, जैसे किसी के बच्चे के ऊपर हाथ फेरना हो गया, इस तरह की एक्टिविटी करता है, या फिर वो अप्लाई करता है his mouth, applies his mouth, उसके किसी भी अंग पर, किसी भी बॉडी के पार्ट पर अपना माउथ अप्लाई करता है। तो ये सारे के सारे 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर, सुनो, पेनिट्रेशन, इंसर्ट, मैनिपुलेट और अप्लाई, कोई भी एक्ट ऐसा करता है वो बच्चे के बॉडी को लेकर, तो वह अपने आप में एक ऑफेंस है या अपने आप में एक अपराध है। और इसी को ही सेक्शन 3 में इन, इन सभी अपराधों को सेक्शन 3 में पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, प्रवेशन लैंगिक हमला के नाम से जाना जाता है।
कोई बात नहीं जय भवानी जी, इसीलिए तो हम मेरा और सर का कॉम्बिनेशन है। सर स्मार्ट तरीके से पढ़ाते हैं, मैं बेसिक तरीके से पढ़ाता हूं, तो दोनों कॉम्बिनेशन ले लो, जीवन सफल बनाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो इसके आगे की बात, पनिशमेंट ऑफ सेक्शन नंबर तीन, मतलब सेक्शन तीन का अपराध क्या होता है। सेक्शन तीन का जो अपराध है उसे कहते हैं पेनिट्रेटिव पीएसए। पीएसए कैसे अपराध होगा? कोई भी बच्चे के अंदर पेनिट्रेशन करना, इंसर्ट करना, मैनिपुलेट करना, अप्लाई करना, यह कहलाता है सेक्शन तीन के अंदर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। इसकी जो सजा है, पनिशमेंट ऑफ सेक्शन तीन है, वो सेक्शन चार में दी गई है। सेक्शन तीन की सजा जो है वह सेक्शन चार में दी गई है। सेक्शन चार के अंदर दो क्लॉज हम पढ़ेंगे, तीन है वैसे, सेक्शन चार का एक और सेक्शन चार का दो। आइए देखते हैं पनिशमेंट में सेक्शन चार का एक क्या कहता है। अगर कोई भी व्यक्ति सेक्शन चार एक के अंदर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, असॉल्ट का अपराधी है तो उसे सजा मिलेगी। कितनी सजा मिलेगी? मिनिमम टेन इयर्स, दस साल चिक्की पीसिंग। फिर उसके बाद मैक्सिमम एलआई उसको दिया जाएगा। क्या कह रहा हूं? मैक्सिमम लीगल इंप्रिजनमेंट दिया जाएगा, प्लस उसको फाइन दिया जाएगा। यस और नो? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अरे क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ध्यान से देखो, सेक्शन चार क्लॉज एक के अंदर साथियों मैं क्या कह रहा हूं, अगर कोई ऑफेंस क्रिएट करता है, sexual offence, penetrative sexual offence करता है, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट करता है, तो चार एक कह रहा है उसको मिनिमम दस साल की सजा और अधिक से अधिक उसे लाइफ इंप्रिजनमेंट, आजीवन कारावास मिलेगा, प्लस जुर्माना तो तुझे देना ही पड़ेगा। दूसरी बात, चार का दो क्या कहता है साथियों? चार का जो दो है वो कहता है offences against child below the age of sixteen years. अगर कोई भी ऑफेंस है दोस्तों, जो कि <clears throat> कोई भी ऑफेंस है जो कि सेक्शन चार के क्लॉज टू में दिया गया है और वो कह रहा है ऐसा अपराध, ये नॉर्मल बच्चे के ऊपर हो रहा था, ये वाला जो अपराध है वापस सोलह साल से कम उम्र के बच्चे के ऊपर हो रहा है, दस साल का, पांच साल का, आ, मतलब अभी अभी बस ये मान लो बिलो सिक्सटीन ईयर्स, अभी इतना याद रखो कि सोलह साल से उम्र कम है, तो ये मिनिमम वाली लिमिट जो है ये डबल हो जाएगी, इसको सजा बीस साल हो जाएगी। और जो ये लाइफ इंप्रिजनमेंट था ये रिमाइंडर लाइफ, पूरे जीवन ही बाहर नहीं निकल पाएगा, मतलब तेरी डेड बॉडी ही तेरे जेल से निकलेगी, फिर प्लस फाइन। यस और नो? तो कितना इजी है सेक्शन फोर सबसेक्शन वन। वन में सिंपल आपने अपराध किया बच्चे के साथ, मान लो सत्रह साल का, साढ़े सोलह साल का, का होगा, साढ़े सत्रह साल का बच्चा है तो दस साल की सजा। और अगर आपने सोलह साल से कम उम्र के बच्चे के साथ किया तो बीस साल और रिमाइंडर लाइफ, इतनी सजा मिलेगी। अब देखो दोस्तों, हाँ, पहले वाला वेरी नाइस, अच्छा लगा आपका, आपका बात सुन के अच्छा लगा प्रेम राजपूत। पहले वाला जो है वह 18 से कम, बिलो 18 ईयर ऑफ, ये लिख देता हूं, बहुत अच्छा बोला, मैंने लिखा नहीं इसको, बिलो 18 ईयर्स। अब मैं आपकी बात है ना ये अच्छी लगी है तो आपकी अच्छी बात को मैं लिखूंगा अपने नोट्स में, है ना। बिलो लिखना भूल गया, देखो सब याद भी नहीं आता कितना लिखें। बिलो 18 ईयर्स एज, उसके लिए ये अप्लाई होगा, और बिलो 16 ईयर ऑफ एज के लिए ये अप्लाई होगा। दैट्स इट। आगे की बात अब देखो, मैं आप सभी को ये बताना, 3 और 4 सबको समझ में आया? अभी सब बताऊंगा ना, डेथ कर दे क्या कर दे सब बताऊंगा। हाँ, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, वहां पर आप जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। देखो सेक्शन 3 को मैं थोड़ा सा और बताना चाह रहा हूं आपको डेप्थ में। सेक्शन 3 को मैंने शॉर्ट में बताया था ए बी सी डी, उसी सेक्शन 3 को हम डेप्थ में पढ़ते हैं। सेक्शन 3 का क्लॉज ए क्या कहता है, इसको पढ़ने के लिए पहले, अरे कहां गया, हम्म, अरे दिख रहा है क्या आप लोग को? नहीं दिख रहा होगा, चलो क्लिक कर देता हूं। हाँ, सेक्शन 3 के अंदर मैंने क्या बताया, ये 4 पॉइंट थे, पेनिट्रेट, इंसर्ट, मैनिपुलेट और अप्लाइज। इसी, हाँ सोनम पांडे क्या रिपीट करना है प्लीज आप वापस बताएं ताकि मैं उस पॉइंट को रिपीट कर सकूं। चलो मैं वापस से पूरा ही बता देता हूं क्योंकि डेप्थ में बताने जा रहा हूं तो आपको वापस क्लियर हो जाएगा। पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट के मैंने 4 पॉइंट बताए, penetrate, insert, manipulate and applies. इसी के संबंध में मैं आपको बता रहा हूं कि इसके संबंध में आपको क्या बता रहा हूं। देखो, a person penetrative sexual assault का बता रहा हूं अर्थ या मतलब, अ, एक्सप्लेनेशन क्या होता है। A person is said to commit penetrative sexual assault, एक कोई व्यक्ति प्रवेशन लैंगिक हमला करता है या कहा जाता है यदि वह, इफ वह क्या काम करता है दोस्तों, if he penetrates his penis to any extent, अगर वह व्यक्ति अपना पेनिस को एक्सटेंड करता है, एंटर करता है किसी भी एक्सटेंट तक, to into the vagina, into the vagina, mouth, urethra, anus of a child, और makes the child to do so with him और एनी अदर पर्सन। मतलब अगर कोई भी पर्सन उस बच्चे के वेजाइना, माउथ, यूरेथ्रा, एनस में ये सारी चीजें क्या करता है, पेनिट्रेट करता है अपना पेनिस, तो ये पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है। इसके अलावा ये और भी क्या कह रहा है, उस चाइल्ड को दूसरे के लिए करने के लिए ऐसा अपराध करवा रहा है प्रेशर डाल के, तो वह भी एक अपराध है। आगे की बात, क्लॉज बी क्या कहता है, अब सर टेन ईयर की जगह सात ईयर हो गया है 2019 से, एक बार चेक करिए, मुझे तो 2007, अ, अभी भी, अ, टेन ईयर ही दिख रहा है। आप अ-, अदर स्टूडेंट्स भी देख के चेक करके बता दे साथियों। जहां तक मैं चेक कर, चेक कर पा रहा हूं, बिल्कुल सब्सटीट्यूटेड 2019 के पहले सेवन ईयर्स पहले था यार, सात ईयर की जगह दस ईयर हुआ है लीगम मैजिस्टर। उल्टा बोल दिए आप, चेक करिए एक बार, कोई बात नहीं। सेवन ईयर पहले था, अब टेन ईयर हो गया है 2019 के अमेंडमेंट के द्वारा। Substituted ten in place of seven, सात की जगह दस को सब्सटीट्यूट किया गया है। डन, आगे चलते हैं। तो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट पहला वाला है, पहला वाला पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है, गंदा काम। दूसरा गंदा काम, अगर वह व्यक्ति क्या करता है, ही inserts to any extent any object और part of the body not being the penis, penis ना इंसर्ट करके कोई भी अपना पार्ट, मान लीजिए फिंगर्स हो गए, अदर चीजें हो गई, वो इंसर्ट करता है इनटू द वेजाइना, सारी चीजें वो सेम है, तब वह भी क्या है, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है। यस और नो। तीसरा पॉइंट, ही मैनिपुलेट्स, वह हाथ फेरता है, इस तरह की हरकतें करता है जिसे अभिचालन कहते हैं। देखिए, he manipulates any part of the body of the child so as to cause penetration into the vagina. मतलब वो जैसे, अ, थाइस पर हाथ फेरना, इस तरह के गंदे काम करता है, तो वह भी क्या है, sexual penetrative sexual assault section तीन में आएगा। आगे की बात, he applies his mouth to the penis, वो क्या करता है, अप्लाई करता है अपने माउथ को पेनिस के vagina, anus, urethra of the child, और makes the child to do so to such person और एनी अदर पर्सन। तो ये सारे के सारे क्या है दोस्तों, ये सारे के सारे पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है। देखो मेरे को पढ़ाना इसलिए जरूरी है, 99% आप जानते होंगे, लेकिन अपना ये अगर इसमें शर्म कर ली, हाई कोर्ट में आप क्या अपीयर करोगे किसी को, कोई दिक्कत नहीं है। हमें एकदम ब्रॉड माइंड से सारी चीजें समझनी पड़ती है। रेप की डेफिनेशन को एक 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 माइनर कोमा के साथ पढ़ना पड़ता है, यस और नो। तो एकदम बढ़िया से समझा करिए। सुरेंद्र सैनी पेनिट्रेट्स को हिंदी में क्या कहते हैं? अच्छा जी, अभी तो बताया मैंने आप सभी को, इसको लिख लीजिए, प्रवेश करना, ठीक है, ठीक है, प्रवेश करना। चलिए आगे की बात करते हैं। Penetration, penetration is a kind of sexual activity. चलिए अब देखो यहां पर मैं इसके पनिशमेंट की बात करता हूं साथियों।
सभी को समझ में आया? सेक्शन 4 की बात करता हूं, punishment for penetrative sexual assault, मतलब जो ये पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट होता है, प्र-, प्रवेशन लैंगिक हमला, इस ये कहां पर डिफाइंड, ये कहां पर दिया गया था? सेक्शन 3 में, प्रवेशन लैंगिक हमला, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। और डिफाइंड कहां पर है दोस्तों? ये डिफाइंड है टू एफ में, यस और नो। तो ये जो सेक्शन 3 टू एफ वाली बात है, इसकी सजा जो है वो सेक्शन 4 में दी गई है। कितनी सजा दी गई है दोस्तों, कोई बता सकता है यहां पर कितनी सजा दी गई है दोस्तों? Please wait a minute. Yes, तो आप सभी लोग लिख लीजिएगा, बता देता हूं बेयर एक्ट में से लिख लीजिएगा इजी बना के। मिनिमम 10 ईयर और मैक्सिमम लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा मिलती है। क्या लिखोगे? मिनिमम लिख लीजिए, मिनिमम 10 ईयर्स की सजा होती है साथियों सेक्शन 3 की। और अगर मैं बात बोलूं, अच्छा ये मैंने पढ़ा दिया ना यार अभी आपको, हाँ सजा तो मैंने आपको बता ही दी है। ये देखिए minimum 10 year maximum L I plus fine. और यहां पर offences against child below the age of 16 year है तो मिनिमम 20 और maximum L I remainder life. तो सेक्शन 3 और सेक्शन 4 बोलो आया क्या समझ में? बोलो आया क्या समझ में? बोलो जल्दी, तब आगे बढ़ेंगे। यस, ये भी हो गया। अब चलते हैं आगे की तरफ। हाँ सभी को क्लियर हुआ या नहीं हुआ? जल्दी बोलो तो आगे चलेंगे। हम्म, परफेक्ट तरीके से क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब देखो मेरी बात को ध्यान से समझो, मैं क्या कहना चाहता हूं। एक पहाड़ है अपना, कम से कम 30-40 पेज का ये पहाड़ है, मतलब तीस, 25-30 सेक्शन होंगे, कितने पता नहीं, मैं गिना तो नहीं हूं। सेक्शन क्लॉज बी, अभी तक मैंने क्या पढ़ा है आपको? क्लॉज ए, मतलब ध्यान से देखिएगा साथियों, मैंने आप सभी को क्या पढ़ाया है। अब चार्ट में वापस आते हैं, अपने प्यारे से चार्ट की तरफ मूव ऑन करते हैं। हाँ जी, खुल जा सिम सिम। हाँ देखो, अब आपको ये चार्ट बहुत प्यारा लगेगा। ए के अंदर हमने क्या पढ़ा? पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट के बारे में पढ़ा, राइट। पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित जो सेक्शंस हैं वह सेक्शन नंबर 3 और 4 हैं। और पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट को डिफाइन अगर मैं बोलूं कहां पे किया गया है? टू एफ में डिफाइन किया गया है। क्लियर हुआ ये बात? I hope ये चार्ट आपको यहां तक तो समझ में आ गया। अब बी क्लॉज की बात करते हैं। बी क्लॉज में क्या है? यही पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट एग्रावेटेड कब बनेगा? ध्यान से देखो, यही पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कब एग्रावेटेड बनेगा, कब गंभीर बनेगा, इससे संबंधित इसके आगे के दो सेक्शंस हैं, 5 और 6, ठीक है। और मैं बोलूं अगर एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट को डिफाइन कहां किया गया है, टू ए में। बोलो यहां तक समझ में आया क्या सभी को? कितनी अच्छी बात है दोस्तों, छह तक सेक्शन हमको याद हो गए। बोलो कैसे, वापस बताता हूं। पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट तीन में दिया गया है, क्या होता है, इसकी सजा पनिशमेंट कहां दी गई है, चार में दी गई है। आगे बात चलते हैं। पेनि-, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट पांच में दिया गया है। एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट का दंड पनिशमेंट छह में दिया गया है। क्लियर? तो पांच और छह का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी पोर्शन को हम समझते हैं अपने बेयर एक्ट के थोड़े से प्रोविजंस के माध्यम से। हाँ, अब देखो क्या कहना चाहता हूं मैं। बी पॉइंट है एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। ध्यान से देखो, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल, अब अच्छा ये बताओ पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कहां पढ़ा? तीन में पढ़ा और टू एफ में पढ़ा। अगर मैं बोलूं साथियों, अगर ये एग्रावेटेड हो जाता है तो इसके लिए तीन की जगह क्या आ जाएगा? पांच आ जाएगा। और डिफाइंड कहां ये पूरा एग्रावेटेड? ये ए में डिफाइंड है, टू ए में। यस और नो? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? एग्रावेटेड जो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट है यह टू ए में डिफाइंड है। क्लियर? यस और नो? <coughs> पता नहीं उल्टा दे दिया, पहले एग्रावेटेड बता के फिर बताता है आगे का, मुझे ऐसे समझ में नहीं आता। मेरे को पहले पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या है फिर वो एग्रावेटेड में जाएगा, तो पहले एफ पढ़ोगे फिर ए पढ़ोगे। क्लियर सभी को? आगे की बात, अब मैं आप सभी को सेक्शन पांच और सेक्शन छह पढ़ाने जा रहा हूं। पांच और छह को ध्यान से देखिएगा, बहुत अभी तक हमने लगभग नब्बे परसेंट काम कर लिया है। अगर आपने ध्यान दे दिया तो दस मिनट में क्लास ओवर हो जाएगी और हम लोग सेक्शन बारह तक पहुंच जाएंगे, ठीक है, दस से पंद्रह मिनट में फिर हमारी क्लास भी एंड हो जाएगी। तो एकदम बढ़िया से बने रहिएगा मेरे साथ। सेक्शन पांच एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, इसको हिंदी में बोलते हैं एग्रावेटेड को गुरुतर, गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमला। हिंदी कुछ ज्यादा ही टफ बनाई है, इतनी जरूरत नहीं थी। <clears throat> एग्रावेटेड मतलब गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमला कैसे होगा? कोई भी पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट जो तीन में था वो पांच में कैसे बदलेगा? सेक्शन पांच में देखिए, whoever being a police officer, एक बात बताऊंगा, अपनों ने दिया है धोखा गैरों में कहां था दम। वही बात ही सेक्शन पांच कहता है कि मतलब इस बच्चे को अपनों ने दिया है धोखा, पुलिस वाले के पास गए, पुलिस वाले ने गलत किया, फिर उसके बाद घर में गए तो घर वालों ने गलत किया, हॉस्पिटल में गए नर्स ने गलत कर दिया, और बताइए पढ़ने गए टीचर ने गलत कर दिया, मतलब जब कोई भी हमारा जान पहचान का आदमी जिस पे हम विश्वास रखते थे, उसने विश्वासघात करके हमारे साथ, हमारे बच्चों के साथ अगर कोई सेक्सुअल ऑफेंस किया है, तो वह सेक्सुअल ऑफेंस क्या कहलाएगा? एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल ऑफेंस। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर? एकदम एकदम इजी लैंग्वेज में बताया आपको मैंने, तो याद रखिएगा इस बात को। अब देखो क्या कहना चाहता हूं मैं, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है? Whoever being a public officer, whoever being a public officer commits penetrative sexual assault on a child. देखिए कितना गंदा होगा ये। अगर कोई गंदा पुलिस ऑफिसर है जिसने इस चाइल्ड के साथ पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है, किस फॉर्म में किया है? Within the limit of the police station और प्रीमाइसेस, जिस प्रीमाइस में, जिस थाने में उसे अपॉइंट किया गया था, हाँ, जिस बच्चे की जिम्मेदारी हो, बिल्कुल एक ही बात है, जहां पे ट्रस्ट फेथ का रिलेशन होता है and they known to each, they knows to each other, वहां पर एग्रावेटेड होता है। ठीक है, 21 पॉइंट है, बहुत बहुत शुभकामनाएं। 21 पॉइंट अभी एक, अभी एक, 21 पॉइंट को 3 मिनट में खत्म करते हैं। तो देखो अभी मैं आपको एक एक लाइन नहीं पढ़ाने वाला हूं, मैंने आपके लिए कीवर्ड बनाए हैं येलो कलर से। तो येलो कलर को आप लोग नोटबुक में अपने नोट्स में से बना लीजिएगा। आपको बता दूं, जो मैं pocso act पढ़ा रहा था ना, प्लस के स्टूडेंट्स सेक्शन 5 का पूरा चार्ट बना के लाए थे और मुझे बहुत खुशी मिली थी देख के। ऐसा ही चार्ट आप सेक्शन 5 का बनाइएगा, सेक्शन 5 को बीच में लिखिएगा, बाकी सारे पॉइंट पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज नीचे लिखते जाइएगा। ओके, देखो, whoever being police officer, जिसने अपने पुलिस स्टेशन पर या प्रीमाइस पर कोई बच्चे के साथ सेक्सुअल ऑफेंस किया। दूसरा, किसी भी स्टेशन हाउस पर उन्होंने इस बच्चे के साथ गलत किया। अंकिता यादव कौन सा सेक्शन रिपीट करना है बता दीजिए, अभी कर दूंगा। हम्म, इसको रिपीट करना है सेक्शन 5 को, हाँ बिल्कुल इंशाअल्लाह। हाँ जल्दी बताइए कौन सी चीज रिपीट करनी, बोला आप पॉइंट तो लिखा करो। हम्म, जब तक आप पॉइंट बताते हैं तब तक मैं अपने, जल ही कल है, जल ही जीवन है, पिला दो यार। <laughs> पानी नहीं पिलाते। चलिए, हाँ तो दोस्तों मैं आप सभी को रिपीट कर देता हूं। एग्रावेटेड, आई होप यही पूछ रहे थे, एग्रा, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट वो सेक्सुअल असॉल्ट होता है जो किसी नोन ने, उस बच्चे के जानकार ने, उस बच्चे को लेकर जिस पे ट्रस्ट था, फेथ था, जो एक दूसरे के जिम्मेदारी थी कि ये प्रोटेक्ट करेंगे बच्चे को, तो जिसकी जिम्मेदारी थी कि मैं प्रोटेक्ट करूंगा, उसी ने ही उसके साथ गलत काम कर दिया। Then that offense will not be called as penetrative sexual assault, that will be called as aggravated penetrative sexual assault. इसकी सजा ज्यादा होगी। अब देखो क्या है, जो कोई भी पुलिस ऑफिसर ऐसा अपराध करता है पुलिस स्टेशन पे, प्रीमाइसेस में, स्टेशन हाउस के पास, In the course of his duty, वो पुलिस अधिकारी अगर ड्यूटी पे था, नोन एज पुलिस ऑफिसर, उस अपनी ड्यूटी के अंदर गलत काम करता है, या फिर a member of the armed forces और सिक्योरिटी फोर्सेस। आप लोग देखते हैं कि कई बार बॉर्डर पे और कई पहाड़ी एरिया पे आर्म्ड फोर्सेस जो अपॉइंट होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उस, उस एरिया के बच्चों के साथ गलत करते हैं। इनको क्यों अपॉइंट किया जाता है आर्म्ड फोर्सेस को? आर्म्ड फोर्सेस को इनकी रक्षा के लिए अपॉइंट किया गया है और यही गलत काम कर गए। तो यहां पर इसके बाद ध्यान से देखिएगा, अगर where the said person is known और identified as a member of the security और आर्म्ड फोर्सेस, आर्म्ड फोर्सेस या सिक्योरिटी फोर्सेस का मेंबर ने गलत काम किया है, या फिर पब्लिक सर्वेंट, पब्लिक सर्वेंट की वही डेफिनेशन है जो सेक्शन 21 ऑफ आईपीसी की डेफिनेशन है दोस्तों। अगर किसी पब्लिक सर्वेंट ने पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है एक चाइल्ड के ऊपर, तो वह भी अपने आप में क्या है, एग्रावेटेड फॉर्म में आ जाएगा। और क्या एग्रावेटेड होगा, whoever being on the management और on the staff of a jail, ठीक है, जेल के अंदर जेल का मैनेजमेंट होता है, रिमांड होम हो गया, प्रोटेक्शन होम हो गया, ऑब्जर्वेशन होम हो गया, समझ रहे हो, जेल में बंद थे, जेल में महिला कैदी थी, या मान लीजिए रिमांड होम में बच्चे को रखा गया, प्रोटेक्शन होम में बच्चे को रखा गया, तो वहां पर आपने उस बच्चे के साथ गलत काम कर दिया, तो उस सिचुएशन में भी आप क्या हो जाएंगे, आपने एग्रावेटेड किया है। वैसे कल मैं सेंट्रल जेल जाऊंगा, आप लोग को अगर मुझे मौका मिला तो आप सबको मैं कुछ पिक्स वगैरह शेयर करूंगा ताकि आप वहां के मैनेजमेंट को समझ सकें। आपके पास कभी एग्जाम एग्जाम नहीं हो ना तो जेल मैनुअल को भी जरूर पढ़िएगा, राइट। यूपी के अंदर तो है आपके ये पुलिस एक्ट है, यूपी पुलिस रेगुलेशन है, उसी तरह से जेल मैनुअल भी पढ़ते हैं लोग, थोड़ा बहुत नॉलेज में रखिएगा। अब आगे की बात, ई पॉइंट देखिए, whoever being on the management और स्टाफ ऑफ अ हॉस्पिटल, हॉस्पिटल की स्टाफ ने गलत कर दिया। आगे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ने गलत कर दिया। Gang, whoever commits gang penetrative sexual assault, जैसे गैंग रेप होता है उसी गैंग ने बच्चों के साथ गलत काम किया है, तो ये सारे क्या कहलाएंगे आपके penetrative sexual assault. Deadly weapon क्या किया, commits penetrative sexual assault on a child using deadly weapon, fire, heated substance, कुछ मतलब वो अग्नायुध आयुध गर्म पदार्थ का उपयोग करके कि नहीं करना ही पड़ेगा। Whoever commits penetrative sexual assault causing grievous hurt, बताइए ग्रीवियस हर्ट कहां पर है, सेक्शन तो बता दिया करो। हाँ ये सेक्शन 5 चल रही है दोस्तों, बहुत बड़ा है सेक्शन 5, ये चलता ही जाएगा, फिर सेक्शन 6 में एक मिनट में खत्म कर दूंगा। और सेक्शन 5 पढ़ लोगे ना तो आपका एक सेक्शन हूबहू है, एज अ कॉपी पेस्ट है, वो आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा। तो जो कोई बॉडीली हार्म कॉज कर देता है, सेक्सुअल ऑर्गन्स को इंजरी पहुंचाता है बच्चे के, वो इसमें आ जाएगा। Whoever commits penetrative sexual assault on a child which physically incapacitates the child mentally, चाहे बॉडी फिजिकली मेंटली उसको इनकैपेसिटेट कर दिया, आ, मतलब उसको एकदम अपंग कर दिया बच्चे को, या फिर प्रेग्नेंट कर दिया आपने बच्चे को, या फिर inflicts the child with human इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, एचआईवी से उसको ग्रस्त कर दिया बच्चे को आपने, है ना, एड्स वेड्स हो गया उसको। उसके बाद देखिएगा it causes the death of child, आपने जिस बच्चे के साथ गलत काम किया उस बच्चे की डेथ हो गई। या फिर taking advantage of a child's mental और फिजिकल डिसेबिलिटी, मान लीजिए मंद बुद्धि का बालक था उसके साथ आपने गलत किया एडवांटेज लेके, रिपीटेडली किया ऑफेंस आपने, एक बार किया दोबारा किया तो भी एग्रावेटेड में आएगा, पहले वाला नॉर्मल है तो भी आपने किया तो एग्रावेटेड दोबारा वाले में रिपीटेडली होते ही। ये वाला मामला आपको बता दूं, बिहार का बहुत बड़ा मामला आया था, अप्रोक्स 300 से 400 लड़कियां थी बिहार के अंदर, वहां पर कोई मंत्री आता था तो उन मंत्री को सर्व की जाती थी गर्ल्स जो मंद बुद्धि की होती थी, उनके साथ गलत ऑफेंस होते थे, मतलब बहुत ज्यादा ये गड़बड़ था, तब आया हमारा pocso act. आगे चलिए, Whoever commits penetrative sexual assault on a child below the 12 years, 12 वर्ष, पॉइंट टू ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछ सकते हैं, अगर 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चे के साथ किया गया तो वो भी इसमें आएगा। बिल्कुल अजमेर में भी एक कांड हुआ था, कोई मौलवी साहब थे उन्होंने भी ये गलत काम किया था, जो अजमेर का मामला है, बिहार का अभी पॉलिटिकल मामला आया था कुछ दिन पहले। अजमेर में, अजमेर में तो इंडिया का सबसे बड़ा रेप, अ, कांड हुआ था, पढ़िएगा उसको भी जाके। आगे की बात, कोई रिलेटिव ने, ध्यान से देखो, मामा ने, चाचा ने, ताऊ ने, किसी ने गलत काम किया, ऐसे चाचा मामा ताऊ मर जाए। चलिए ओ की बात देखिए, institution providing services to the child, या फिर whoever being in a position of trust और authority of a child commits penetrative sexual assault, उन्हों, वो भी इसमें अपराधी माने जाएंगे। Knowing the child is pregnant, आपको पता था बच्चा प्रेग्नेंट है फिर भी आपने उसके ऊपर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया, तो प्रेग्नेंट चाइल्ड के ऊपर और भी गलत कर रहे हो। Attempts to murder the child, या तो आपने बच्चे के ऊपर हमला किया है, असॉल्ट ऑन अ चाइल्ड, या अटेम्प्ट टू मर्डर किया है, या फिर कम्युनल और सेक्टेरियन वायलेंस, आप लोग को पता है भूकंप या प्राकृतिक आपदा आ गई, राइट, प्राकृतिक आपदा आ गई, हाँ बिल्कुल, कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, भूकंप आ गया, सुनामी आ गई, उसका बेनिफिट लेते हुए आपने किसी बच्ची को असहाय पाकर उसके साथ रेप कर दिया, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कर दिया, that will also be a aggravated penetrative sexual assault. Clear हुआ सभी को? प्रीवियसली आपको कन्विक्ट किया गया था of having any offence, strip और parade naked in a public, आप बच्चे को नेक्ड करके घुमाते हैं, परेड करवाते हैं, एस सी एस टी में भी ये पॉइंट्स एज ए कॉमन है। या फिर said to commit aggravated penetrate, हाँ किसी बच्चे को आप नग्न न्यूड अवस्था में घुमा रहे हैं तो भी वो इसी में ही आएगा। और <clears throat> आपका जो मैं आपको बता दूं, टी यू, यू तक के आपके प्रोविजंस हैं, सभी को क्लियर हो गया हो तो बताएं, अब मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। एक एक पॉइंट को मैंने डील किया है दोस्तों, एकदम कीवर्ड्स के साथ। कीवर्ड्स आप लिख लीजिए, बहुत इजी लगेगा आपको। अब देखो सेक्शन 6 की बात कर लेते हैं, पनिशमेंट फॉर एग्रावेटेड, यही है ना।
हाँ, punishment for aggravated sexual offence. अभी जो हमने पांच में इतने सारे अपराध पढ़े उसका कितना सजा मिलेगा, आइए देखते हैं। सेक्शन नंबर सिक्स के पास <coughs> punishment for aggravated aggravated penetrative sexual assault, गुरुतर प्रवेशन लैंगिक हमले के लिए दंड कितना मिलेगा साथियों? तो इसमें मैं बताना चाहूंगा मिनिमम आपको बीस साल की सजा मिलेगी। अरे नॉर्मली दस साल होता है, पेनिट्रेटिव है, एग्रावेटेड है मतलब, तो यहां दस का बीस हो जाएगा, और वो भी रिगरस इंप्रिजनमेंट, साधारण नहीं होगा, रिगरस होगा, चक्की पीसो पत्थर तोड़ो। आगे की बात, मैक्सिमम कितना होगा? मिनिमम बीस साल, मैक्सिमम कितना होगा? रिमाइंडर लाइफ, जब तक जिएगा तब तक तू जेल में रहेगा, तेरी डेड बॉडी के बाद ही तू इसमें से निकलेगा, प्लस फाइन। ये आपका है मामला दोस्तों, यस और नो? ये हटा देता हूं ताकि आपको क्लियरिटी मिले। आई होप सभी को क्लियर हो गया ना। मिनिमम बीस साल और maximum life imprisonment of remainder life, और फाइन भी आपको लगेगा, जैसा फाइन वो उचित लगे। आ, फाइन कैसा लगना चाहिए एग्जाम में, तो रीजनेबल फाइन, उचित हो उतना चार्ज किया जाएगा, या फिर इनकी ऐसी की तैसी, ये बात अपनी थी जो खत्म, या फिर सीधा उसको मौत की सजा दे दो, उसको मृत्यु दंड दे के खत्म करो पूरे मामले को ही। एग्रावेटेड के केस में मृत्यु तक की, फांसी तक की सजा इसी सेक्शन सिक्स में दी गई है। यस और नो, क्लियर सभी को? अरे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है दोस्तों? एक बार थम्स अप करो। हम्म, देखो समझ में नहीं आए तो बता दिया करो, है ना। जीवन में कभी भी समझ में नहीं आए तो आप हमें खुल के बताइए कि सर ये पॉइंट नहीं आया है, ऐसा कोई पॉइंट नहीं छोड़ूंगा जो बच जाए, राइट। और आप आज देखेंगे आपको pocso act कितना इजी लगेगा। एक बार थोड़ी सेल्फ स्टडी तो आप भी करोगे, यस और नो। अभी मैं आपको केस लॉ कराने वाला हूं, बहुत प्यारा सा। हम्म, केस लॉ क्या है सुनना, हाँ, ये आपका एग्जाम में very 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 important point है। जो बोलता हूं वह आता है, हम्म, जो बोलता हूं वह आता है एग्जाम में, इसलिए मैं कह रहा हूं सेक्शन सेवन को मेंस प्लस प्री दोनों के हिसाब से पढ़ना है आज आपको, क्योंकि इसका इंपॉर्टेंस आपका बहुत ज्यादा है। तो गलती यहां मत करना। हमने छह तक के सेक्शंस कवर कर लिए हैं। एक बार कहो तो चार्ट में चले जाएं, चार्ट में चले जाएं क्या, ताकि वो चार्ट आप जब बनाओगे तो आपको पता चलेगा। सी पॉइंट क्या है, sexual assault and punishment. Sexual assault seven में दिया गया है, पनिशमेंट इसका आठ में दिया गया है। बोलो आया क्या समझ में? बोलो आया क्या समझ में? चलिए आइए तो जरा, अब हम दोस्तों कहां चल रहे हैं, जब 12 तक पढ़ लोगे ना तो ये चार्ट आपको बहुत काम आएगा। हम्म, देखो पहले एक बार पहले पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिए अनिल प्रजापति जी, फिर उसके बाद हम केस लॉस पर, डाउट्स प्रॉब्लम्स पर डिस्कस करेंगे। एक बार पहले पूरा तो पढ़े हम लोग, क्या ऑफेंस कितने हैं। आगे चलिए, सी पॉइंट अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं दोस्तों। सी पॉइंट क्या कहता है? सेक्सुअल असॉल्ट, यस और नो? अरे सी पॉइंट क्या कहता है? सेक्सुअल असॉल्ट। सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित कौन कौन से सेक्शन है? सेक्शन नंबर 7 एंड 8 जो आपका है वह सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित है। अच्छा, सेक्सुअल असॉल्ट को डिफाइंड कहां किया गया है? आई में, टू आई में सेक्सुअल असॉल्ट को डिफाइन किया गया है। और सेक्सुअल हैरेसमेंट को आई के बाद जे आता है, ये देख लो, जे में सेक्सुअल हैरेसमेंट को, लैंगिक उत्पीड़न को डिफाइन किया है। आगे की बात छोड़ो ना, अभी हमको आगे से क्या करना है, हमें तो इस कैटेगरी से मतलब है, इसको पढ़ते हैं। जो सी कैटेगरी है, क्या हो गया, हाँ, जो सी कैटेगरी है इसमें मैं पढ़ा रहा हूं आपको सेक्सुअल, अरे ये क्या हो गया भाई, रुकिए जरा, हाँ कलर हो गया है, ये थोड़े नए नए पैटर्न आए हैं ना, अभी इसमें कुछ कमियां भी हैं, इसको दूर करेंगे, एप्लीकेशन पर वर्क कर रही है टेक्निकल टीम। देखो तो सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित जो अपराध है 7 और 8 है, और सेक्सुअल असॉल्ट डिफाइंड 2 आई में है, यस और नो? अच्छा, 7 में सेक्सुअल असॉल्ट में बताया गया है, 8 में इसका पनिशमेंट है, पी फॉर पनिशमेंट। चलिए अब हम अपने पॉइंट पर वापस आ जाते हैं, अब अपने पॉइंट पर हम वापस आ जाते हैं साथियों। चलो, हाँ ओके डन। देखो सेक्शन 7 आपका सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित है। अब थोड़ा हमें यह भी ध्यान रखना है, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट डिफरेंट है किससे? सेक्सुअल असॉल्ट से, और सेक्सुअल हैरेसमेंट भी इससे डिफरेंट है, तो हम डिफरेंशिएट करते हुए पढ़ेंगे। सुनना, सेक्सुअल असॉल्ट क्या कहता है? लैंगिक हमला। हुएवर, सर ये कैसे, अच्छा, whoever with sexual intent touches the vagina, penis, anus, breast of the child or makes the child touch the vagina, penis, anus or breast of such person. या तो एक पर्सन उस बच्चे के, अ, वेजाइना, पेनिस, ब्रेस्ट को टच करता है, या उस बच्चे से, अ, उस वो पर्सन टच करवाता है खुद के, अ, प्राइवेट पार्ट्स को। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, और ये जो करता है साथियों विद इंटेंट, सेक्सुअल इंटेंट, और ऐसा वो क्यों कर रहा है? उसका सेक्सुअल इंटेंट गंदा है, घटिया मानसिकता का आदमी है। Which involves physical contact without penetration, जिसमें आपका फिजिकल कॉन्टैक्ट होता है without penetration, is said to commit sexual assault. तो इस पूरे सेक्शन का जो सुप्रीम कोर्ट तक गया इंटरप्रिटेशन, वह एक वर्ड है विद सेक्सुअल इंटेंट। समझो बात को, ऐसा क्यों बोल रहा हूं? देखो मैं आपको बताना चाहता हूं सेक्सुअल इंटेंट होना क्यों जरूरी है। क्या बोल रहा हूं? सेक्सुअल इंटेंट होना क्यों जरूरी है साथियों, उसकी बात को तो समझो आप। सेक्सुअल इंटेंट मतलब हमारा इंटेंशन। क्योंकि मैं ऐसा बताना चाहता हूं आप सभी को, मान लीजिए आप मेला में गए थे, मेला में घूमने गए, देखो इसको गलत मत समझो, बट इसको समझाने के लिए बताना पड़ रहा है आप सभी को। आप मेला में घूमने गए, भीड़ बहुत थी मेले में, अगर आपका हाथ किसी के ब्रेस्ट पे टच हो गया या किसी के बैक पे टच हो गया, आप जा रहे थे जल्दी जल्दी, लेकिन आपका इंटेंशन गलत नहीं था, भीड़ थी, धक्का लगा, आप धक्का लगे दूसरे के पास चले गए, तो क्या वहां पर pocso act लगेगा? नहीं लगेगा, क्योंकि आपका सेक्सुअल इंटेंट नहीं था। That was by mistake, that was by mistake, yes और नो? तो इसीलिए बोला गया सेक्सुअल इंटेंट होना मस्ट है, सेक्शन 7, और फिजिकल कांटेक्ट भी हो जाए that is sufficient, बस। हाँ, अब देखो तो सेक्सुअल असॉल्ट, लैंगिक हमला का मतलब क्या होगा? यहां पे क्या कोई पेनिट्रेटिव, कोई इंसर्ट या मैनुपुलेट्स ऐसा कोई चीज आ रहा है क्या? यहां ऐसी चीजें नहीं आ रही है। यहां पर एक वर्ड आ रहा है, फिजिकल कांटेक्ट हो रहा है आपका। क्या कह रहा हूं साथियों, यहां पर सिर्फ एक वर्ड आ रहा है, physical contact without penetration. But यही बात याद रखना, सेक्शन 3 में क्या था? देयर इज पेनिट्रेशन, वहां पे बिल्कुल पेनिट्रेशन था। पेनिट्रेशन का मतलब वो अपने प्राइवेट पार्ट को बच्चे के प्राइवेट पार्ट में इंसर्ट कर रहा था, कुछ ऐसे गलत काम कर रहा था। लेकिन यहां पर विदाउट पेनिट्रेशन है, सिर्फ फिजिकल कांटेक्ट हो रहे हैं बॉडी पार्ट से। अब सुनो, ये भी अपने आप में pocso के अंदर अपराध है, अगर आपका सेक्सुअल इंटेंट है गलत करने का, फिजिकली आप टच कर रहे हैं किसी को। अब देखो, अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं पूछूं सेक्सुअल असॉल्ट समझ में आ गया क्या? अब बोलो सेक्सुअल असॉल्ट समझ में आया क्या? Only touches, no any kind of insertion, no any kind of अभिचालन जिसको कहते हैं, यस और no, no any kind of penetration is there, only ये क्या कर रहा था? टचेस। अब देखो ये इतना कीवर्ड्स क्यों पढ़ा रहा हूं, समझो बात को, 3 और 7 में डिफरेंस पूछ लेते हैं। अब चलो आगे की बात। सेक्शन 7 सेक्सुअल असॉल्ट पे एक केस आया था जिसका नाम बोला गया था skin to skin contact. Rough कर देते हैं एक बार, ध्यान से सुनिएगा।
साथियों, अब हम लोग एक नए एक्ट, नया एक्ट जो आपका आया था 2012 में, pocso act, उसी से संबंधित एक आपका केस लैंडमार्क जजमेंट आया था जिसने इंडिया में हाहाकार मचा दिया था, जिसका नाम था Satish Ragade versus state of Maharashtra, 2021 का सुप्रीम कोर्ट का सबसे बड़ा केस। इस केस को किस नाम से जाना जाता है? Skin to skin contact case के नाम से इसको जाना जाता है। क्यों स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट नाम दिया गया, आगे आपको पता चलेगा। इस केस में इतना गलत इंटरप्रिटेशन लॉ का किया गया जो कि मेरे हिसाब से पूरे भारत के इतिहास में इतना गलत इंटरप्रिटेशन कभी नहीं हुआ। अब क्यों किया गया, किस मानसिकता से किया गया, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में देंगे। लेकिन यहां पर मैं आप सभी को बताना चाहता हूं यह केस क्यों फेमस हुआ, Satish Ragade versus state of Maharashtra. देखिए इसकी कहानी। This is the case of Nagpur bench of Bombay High Court. Bombay High Court के नागपुर बेंच का यह मामला था साथियों, ठीक है। यह बॉम्बे हाई कोर्ट के नागपुर बेंच का मामला है। इस केस में क्या हुआ, एक्यूज ने एक 12 ईयर ऑफ चाइल्ड, 12 साल की बच्ची के साथ ग्रोपिंग किया। अब ग्रोपिंग क्या होता है काफी लोग नहीं जानते हैं, तो इसके बताने के लिए समझेगा। ग्रोपिंग किया मतलब 12 साल की बच्ची के साथ groping, it means he touches breast of the child. He touches मतलब वह गंदा व्यक्ति ने उस बच्ची के ब्रेस्ट को टच किया विदाउट रिमूविंग हर क्लोथ्स। कपड़े पहने हुए थे, कपड़े ऊपर से बस ब्रेस्ट को टच किया, मतलब कपड़े के ऊपर से टच किया। पॉइंट टू बी नोटेड, इसको एकदम ब्रॉड माइंड से पढ़ना है। जिसका इंटेंशन अगर ऐसा गंदा है तो यहां पे मत पढ़े, लेकिन आपको बता दूं मैं, इसका ब्रॉड इंटेंशन के साथ पढ़ना पड़ेगा। एक एक कीवर्ड इसमें डिस्कस होगा। तो बच्ची कपड़े पहने हुई थी, उस कपड़े के ऊपर से ब्रेस्ट को उसके प्रेस किया गया, जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में ग्रोपिंग। अब आगे की बात, Justice Pushpa Ganediwala said in this case, उस समय जो जस्टिस थी इस केस को डील कर रही थी उनका नाम था जस्टिस पुष्पा गनेडीवाला। उन्होंने क्या कहा, clothes has not been removed, कपड़े तो हटाए नहीं गए थे। No skin to skin contact, क्या उस अपराध जिसको आप अपराधी बोल रहे हैं उसका उस बच्ची से स्किन से स्किन टच हुआ क्या? नहीं हुआ, सिर्फ कपड़े थे, ऊपर कपड़े थे ना। आगे की बात करते हैं, no sexual assault under section 7 of POCSO Act. इसलिए जस्टिस ने क्या कहा, पुष्पा गनेडीवाला ने अपने क्या तर्क दिए कि भैया ये तो सेक्शन 7 का अपराध ही नहीं है। बोलो क्यों अपराध नहीं है दो? अरे क्यों अपराध नहीं है? क्योंकि कपड़े थे बीच में। अपराध तब होता सेक्शन 7 का जब वो डायरेक्ट टच करता ब्रेस्ट को। इतना गंदा इंटरप्रिटेशन आई होप किसी ने नहीं किया होगा। मैं इन जस्टिस का सम्मान करता हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं लॉ की इंटरप्रिटेशन की बात कर रहा हूं। This is the bad interpretation of law, या हम कह सकते हैं रॉन्ग इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ। आगे की बात, accused is punishable punished only under IPC. उस केस में यह तर्क दिए गए कि जो अपराध तो इसने किया है बट छोटा अपराध है।
छोटा कौन सा अपराध है? इन्होंने बोला कि यह इंडियन पीनल कोड के अंदर तीन सौ चौपन का अपराध है, pocso act नहीं लगेगा, क्योंकि pocso act लगा तो रेला जाएगा, मतलब pocso act लग गया तो लंबा जेल में जाएगा, तो अरे फांसी तक की सजा होगी। क्यों? सेक्शन सिक्स में एग्रावेटेड में भी जा सकता है। देखिए तो बोला गया ये तीन सौ चौपन का अपराध है। अब तीन सौ चौपन का अपराध होता क्या है? Outraging the modesty of a women, मतलब लज्जा भंग करने वाला अपराध। क्या यह लज्जा भंग हुई है दोस्तों? नहीं, यहां बहुत गंदा काम हुआ है। तो ये तीन सौ चौपन का अपराध बता के इसको हटा दिया। सेक्शन का नैरो इंटरप्रिटेशन किया गया, मतलब ब्रॉड इंटरप्रिटेशन नहीं किया गया, इसका नैरो इंटरप्रिटेशन किया गया। इस जजमेंट के अगेंस्ट में क्या हुआ? नेशनल, अब इसका नैरो इंटरप्रिटेशन आया, इसका बहुत बवाल चला पूरे इनका, मतलब बता दूं आपको कि इस, इस डिसीजन का हर जगह पर बुराई हुई। फिर इसके बाद कई लोग इसके अगेंस्ट में आए। इवन जब इसका डिसीजन आया ना, तब यहां तक की बात बता दूं, जब इन्होंने ये बोला तीन सौ चौपन का अपराध है, उस समय क्या हुआ दोस्तों पता है आपको? उस समय पूरे भारत में इस बात की बहुत चर्चा, न्यूज चैनल पे चर्चा कि कैसा डिसीजन है, लेकिन कोई खुल के विरोध नहीं कर पाता था क्योंकि जस्टिस की बात थी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से डरते हैं लोग। ठीक है, दो हज़ार इक्कीस का केस है। तो इसमें क्या हुआ, इसमें मामला जब आगे बढ़ा तो एक कार्यकर्ता थी, पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ी हुई थी कोई, और बेसिकली वो एक सामाजिक कार्यकर्ता थी, आई होप गुजरात की ही थी, सोशल वर्कर बिल्कुल। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो भी जिनके भी ऑफिसेस थे, जिन जिन्होंने ये बात बोली थी, उनके ऑफिसेस, उनके घर पर, ऐसा कहा जाता है, मैं ऐसा क्लेम नहीं कर रहा हूं, बात को समझे। उन्होंने क्या किया, सेफ्टी के पैकेट्स, कॉन्डम्स के पैकेट्स सभी ऑफिसेस पर भेज दिए। सोशल वर्कर ने बोला कि क्या अगर सेफ्टी को यूज करते हुए रेप किया जाए तो रेप होगा क्या? तो अब आप कहते हो हां रेप है, तो यहां पर यह गलत क्यों नहीं है? रेप अगर सेफ, अगर दस्ताने पहन लिए जाए, पूरा जूरा पहन के और सेफ्टी यूज कर ली जाए, तो क्या वो रेप में नहीं आएगा? उस सोशल वर्कर ने तर्क दिया और ये कदम उसने इतना बड़ा उठा लिया जिसको न्यूज चैनल्स में भी कवर किया गया। तब सबकी नींद खुली, मामला ने तूल पकड़ लिया, बर्निंग न्यूज हो गई है। फिर क्या हुआ, इस जजमेंट के अगेंस्ट में कुछ नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन, जो नेशनल कमीशन थी वुमेन की, वो आई और अटॉर्नी जनरल फॉर इंडिया ने पिटीशन फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में। अब केस का नाम बन गया, सतीश रगड़े वाला जो केस था उसका नाम क्या बन गया, attorney general for India versus Satish and another, Satish and another.
2021, यस और नो। इस केस से बात आगे चली। In this case Supreme Court said, इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा, बहुत बुराई करी सर्वोच्च न्यायालय ने डिसीजन की। बोला there is no need of skin to skin contact, कोई जरूरत नहीं है। ये किसने कह दिया कि स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट होगा तो ही अपराध होगा भाई? डायरेक्ट टच इनडायरेक्ट टच दोनों इंक्लूड होगा। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट बात बोली। दूसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने बोली, it should be seen that sexual intent है या नहीं। पहला, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो या नहीं हो तो भी अपराध है। दूसरा, हमें सेक्सुअल इंटेंट को देखना है, अगर कोई टच करता है तो बिल्कुल उसका सेक्सुअल इंटेंट था। दूसरी बात, there should be sexual intent, yes. अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि no physique, no skin to skin contact, इसकी जरूरत नहीं है। हां, सिर्फ सेक्सुअल इंटेंट अगर है तो दैट इज सफिशिएंट, उसको अपराध सेक्शन 7 में मान लिया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली कि भैया skin to skin interpretation POCSO act के ऑब्जेक्ट को खत्म कर देगा। अगर हम लोग इस तरह से इंटरप्रिटेशन करने बैठ गए ना कि भाई स्किन टू स्किन हुआ कि नहीं हुआ, कपड़े हटा के किए कि नहीं किए, मतलब ऐसा इंटरप्रिटेशन कौन करता है जी? ऐसा इंटरप्रिटेशन किए तो pocso act बनाया ही क्यों, हटाओ इसको। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि pocso act के ऑब्जेक्ट को ही फिनिश मत करिए ऐसा गंदा इंटरप्रिटेशन करके। You have to interpret logically man, okay. आगे चलो। तो ये था कुल मामला सेक्शन 7 का। आई होप आप सभी को क्लियर हो गया। अब चलते हैं आगे की बात। सेक्शन 7 के संबंध में ही एक आपका पनिशमेंट से संबंधित है मामला, जो कि बताता है punishment for sexual assault, yes और no? Punishment for sexual assault. अब सेक्सुअल असॉल्ट 7 की सजा क्या रहेगी? मिनिमम आप सभी को बोला जाए तो 3 ईयर की सजा रहती है, ठीक है। और मैक्सिमम की बात की जाए साथियों तो यहां पर 5 साल तक की सजा रहती है, प्लस फाइन आपको देना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं जुर्माना, यस और नो? देख लीजिएगा। इसी तरह से बेयर एक्ट में आप अपने नोट्स को बनाया करिए। बैक एक सेकेंड लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं साइड हो जाता हूं, लीजिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम्म, जल्दी लीजिए भाई, और ले लें तो थम्स अप करिए ताकि मैं हटाऊं। हम्म, अब आगे की बात करते हैं दोस्तों, अब आगे की बात कर लेते हैं। अब आता है डी पॉइंट। मैंने ए पढ़ा दिया, बी पढ़ा दिया, सी पढ़ा दिया, अब डी, डी के बाद ई होगा, खत्म हो जाएगा। सुनो, डी कहता है aggravated sexual assault and punishment therefore.
एग्रावेटेड क्या होता है? अरे जो सेक्शन 7 में पढ़ा और 8 में इसका पनिशमेंट पढ़ा, ये 7 का एग्रावेटेड फॉर्म। तो जो एग्रावेटेड के पॉइंट आपने पढ़े थे पुलिस स्टेशन में, हॉस्पिटल में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, सारे के सारे same point as it is section 9 पे अप्लाई होंगे। कोई अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक आध पॉइंट आपको मैं बताऊंगा जो चेंज रहेगा। चलो एक लुकआउट कर लेते हैं कि हमने जो सेक्शन 5 की मेहनत करी वो काम आ रही है या नहीं आ रही है, देखते हैं। ये same as approx same as section 5 है, इसीलिए सेक्शन 5 पे मैंने जोड़ दिया। देखो, aggravated sexual assault, whoever being police officer commit sexual assault on a child within the limits of the police station और प्रीमाइसेस, पढ़ा था आपने, वही चीज आ गई। आगे बढ़ते हैं। देखो इसी तरह से सारी चीजें एकदम कॉमन है, इसलिए मैं आप सभी को ये तो होमवर्क दूंगा, मेरा अधिकार है अब तो देने का, आप इसको पढ़ के आएंगे ही दोस्तों। चलिए अब एक पॉइंट की बात, जो डिफरेंस है मैं उसको बता देता हूं दोनों सेक्शंस में। ये देख लीजिए सारे वही हैं, यस और नो। ये सब मैंने आपको दे दिया है फाइल में ताकि आप चेक कर सकें डाउनलोड करके। हम्म, मेन डिफरेंस जो आपका है वो एक है जो कि अमेंडमेंट के द्वारा ऐड किया गया था, वो आपका है यू के बाद एक वी जोड़ा गया है। देखो यू तक तो सारे कॉमन है दोस्तों, यस और नो, यू तक तो सब कॉमन है। डिफरेंस है ये वी वाला, जिसको मैंने देखो रेड करके लाया हूं। Whoever persuades, induces, entices, coerces a child to get administered or administers or direct anyone to administer help in getting administered any drug or hormone or any chemical substance to a child with the intent that such child attains early sexual maturity. आप लोगों ने देखा होगा, खासकर रेड लाइट एरियाज में जहां वेश्यावृत्ति होती है, वहां पर बच्चों को जल्दी जवान होने के लिए, जल्दी मैच्योर होने के लिए कुछ केमिकल्स दिए जाते हैं, इंजेक्शंस इंजेक्ट की जाती हैं। तो ऐसे अपराध क्या एग्रावेटेड में नहीं आएंगे? बिल्कुल, ऐसे अपराध आपके एग्रावेटेड में आएंगे। इसको जो है 2019 के अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया था। जहां मैं अमेंडमेंट बोलूं वो समझ जाया करिए, 2019। क्लियर सभी को? डन। तो ऐसे अपराध जो हार्मोन्स को ऐसा एक्टिवेट करें कि बच्चा जल्दी जवान हो, चाइल्ड जल्दी मैच्योर हो, that are counted under this section, under V, and that will also be punishable, right. अच्छा, अगर मैं बात करूं अगले सेक्शन की, अब ये अपराध 9 वाला हो गया, 10 में पनिशमेंट मिलेगी, 10 में सजा मिलेगी कि नहीं मिलेगी दोस्तों? जल्दी बोलो। यस, सेक्शन 10 में punishment for aggravated sexual assault. Aggravated sexual assault कहां दिया गया है? सेक्शन 9 में। तो सेक्शन 9 की जो सजा है वो 10 में दी गई है। अगर मैं आप सभी को बोलूं यहां कितनी सजा होगी, यहां थोड़ी ज्यादा होगी, तो कितनी होगी? 5 से 7 साल की सजा होगी। तो मैं ऐसे लिख दूं कि आपको एकदम अच्छा लगेगा, minimum, minimum 5 years, yes और नो। और मैक्सिमम की बात करूं तो मैक्सिमम 7 इयर्स।
और इनके साथ मैं ऐसे लिख सकता हूं प्लस फाइन, बिल्कुल जुर्माना तो देना पड़ेगा। यस, बस this is section number 10। I hope you got my point. अब देखिए लास्ट पॉइंट पे चल रहे हैं, फिर अपनी क्लास एंडिंग होगी। E point, that is sexual harassment and punishment therefore. क्या बताओ सेक्सुअल असॉल्ट कहां था, जल्दी बताओ। 9 में, 10 में सेक्सुअल असॉल्ट का पनिशमेंट, 11 में क्या आ जाएगा, असॉल्ट की जगह हैरेसमेंट। अब हमें थोड़ा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, 3 में और हमने आगे 7 में डिफ्रेंशिएशन किया जो भी था। अब हम लोग सेक्शन 9 में और 11 के अंदर एक एक कीवर्ड के साथ डिफ्रेंशिएशन करते हैं। लेकिन जब मैं ई पॉइंट की बात करूंगा, सेक्सुअल हैरेसमेंट एंड पनिशमेंट, 11 में, सेक्शन 11 में सेक्सुअल हैरेसमेंट है और इसका पनिशमेंट कहां दिया गया है, जरा बताएं। अरे बोलोगे नहीं क्या, लिख देता हूं 12 में। अब ध्यान से तो इसमें कोई एग्रावेटेड नहीं होता, ये लिख लो, नोट लगा लो, नोट लगाइए मेरे साथ। सेक्सुअल हैरेसमेंट में कोई एग्रावेटेड नहीं होता, कोई एग्रावेटेड ऑफेंस नहीं है, याद रखना वरना ढूंढने लग जाओगे, अरे सब में एग्रावेटेड ढूंढा, सेक्सुअल हैरेसमेंट का एग्रावेटेड नहीं मिल रहा है। ठीक है, समझो बात को। तो सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब समझने से पहले मैं आपको वापस से उसी चार्ट में लेके चलूंगा जो चार्ट हमने बनाया था। आइए जरा देखिए, मेरा इसको देख के याद आता है कि नहीं आता है, जरा देख मेरा दीवानापन, मतलब ये सिर्फ टाइपिस्ट की लाइन थी। आइए, तो मैंने अभी आपको एग्रावेटेड बताया सेक्सुअल असॉल्ट का, एग्रावेटेड था जो सेक्सुअल असॉल्ट से संबंधित 7-8 था, इसका एग्रावेटेड हमने पढ़ लिया। हम लास्ट में चल रहे हैं ई में, ये वाला पॉइंट खत्म करते हैं। अभी मैं पढ़ा रहा हूं सेक्सुअल हैरासमेंट, इसके दो सेक्शन से 11-12, और सेक्सुअल हैरेसमेंट को डिफाइंड कहां किया गया है दोस्तों, इसे डिफाइंड किया गया है सेक्शन 2J में। चार्ट पूरा बिगड़ गया होगा अब तो, लेकिन जब आप इसको अपने घर पर बना के रखेंगे आपको एंजॉयमेंट मिलेगा। चलिए इसको एकदम फ्रेश आप डाउनलोड करिएगा, काट छाट के नहीं, स्क्रीनशॉट प्रॉपर लीजिएगा। ओके, आइए जरा देखते हैं सेक्शन नंबर 11 क्या कहता है, फिर क्लास को एंड करते हैं 11-12 के साथ। देखिए सेक्शन नंबर 11 क्या कहता है दोस्तों। हाँ, चार्ट मेरा ही है, बस बनाया टाइपिस्ट ने, पहले मुझे आप लोग थैंक्स बोलिए। <laughs> चलिए पार्ट जो, हाँ अब मैं बात सुनिएगा, सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब क्या होता है, बहुत विस्तार से बहुत ध्यान से सुनिएगा। A person is said to commit sexual harassment upon a child when such person with sexual intent, अगर वो ये निम्न काम करता है, एक व्यक्ति उस चाइल्ड के ऊपर निम्न अपराध सेक्सुअल इंटेंट से करता है। पहला क्या करता है, अटर्स एनी वर्ड, वो कोई भी शब्द क्या करता है, अटरिंग करता है। <clears throat> जैसे जाते ना, ओहो बड़े जल्दी आ गए, क्या बात है आज तो, मतलब समझ रहे हो, इस तरह की बातें बोलना, सेक्सुअली हैरेस करना। इस सेक्शन को पढ़ने के बाद आपको एक और एक्ट पढ़ाऊंगा, sexual harassment of women at work place act, वहां पर आप लोग समझेंगे। ओके, तो एनी पर्सन किसी बच्चे को देखकर अटर करता है एनी वर्ड और मैक्स एनी साउंड, या कोई एनी साउंड करता है, सीटी बजाता है, यस और नो, सीटी बजा रहा है तो गलत है कि नहीं है? आप लोग देखे होंगे स्कूल की बच्चियां आ जाती हैं तो कुछ वो लफड़े लोग रहते हैं, लफड़े लोग मतलब गंदे लोग, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग उन बच्चियों पे, अ, क-, कमेंट करना, फद्दी फब्तियां कसना, वो सब बातें करते हैं। मेक्स एनी साउंड, सीटी बजाना, मेक्स एनी जेस्चर और एग्जिबिट्स एनी ऑब्जेक्ट। दिल बनाने आता है कि नहीं आता है हाथ से, ऐसे दिल बना के बताते हैं। कोई ऑब्जेक्ट पार्ट ऑफ बॉडी उसकी तरफ इशारा करते हैं, with the intent, intention that such word और साउंड शैल बी हर्ड। किस इंटेंशन से करते हैं कि यह वर्ड, यह साउंड सुनाई दे। तो ऐसे गंदे काम करने की वजह से अगर वो करते हैं तो वो क्या काम कर रहे हैं, कौन सा अपराध कर रहे हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट। बोलो कितना इजी है, औरों से डिफरेंट है या नहीं है? ये थोड़ा सा जो इसका नेचर ऑफ ऑफेंस है, थोड़ा थोड़ा नॉर्मल ऑफेंस है ये पहले वाले से। अब देखिए, या makes a child exhibit his body और any part of his body so as, so as it is seen by such person और एनी अदर पर्सन। ऐसी कोई काम करते हैं, ये समझ जाओ ना यार। Shows any object to the child, repeatedly constantly follows और वॉचेज और contacts to a child. Instagram पर अब, अब बताओ, इसका मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। इंस्टाग्राम पे उस लड़की को फॉलो कर रहे हो तो <clears throat> इंस्टाग्राम पे अगर आप फॉलो कर रहे हो तो भी अपराध हो जाएगा। ओके, चलिए चलिए ठीक है। हाँ, चैट, चैट इधर भी चल रहा है, चैट उधर भी चल रहा है, है ना। पढ़ने के अलावा चैट का भी ध्यान रखना पड़ता है। चलो तो अभी सुनिएगा, अगर कोई, अ, अ, आदमी, कि, कि कोई आदमी या कोई भी बच्चा किसी बच्चे को, बच्ची को इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, कहीं पर भी रिपीटेडली फ्रेंडशिप बेच रहा है, मैसेजेस कर रहा है, या उसको बाइक लेके फॉलो कर रहा है, पैदल फॉलो कर रहा है, that will be sexual harassment, yes और नो? बिल्कुल। Threatens to use any form of media और अ रियल और fabricated, entices a child for pornographic purpose, तो ये सारे अपराध हैं। ठीक है। अब एक प्रश्न और आपका एग्जाम में आ सकता है, एक्सप्लेनेशन में देखिए, any question, any question which involves sexual intent shall be a question of fact. अगर वहां यह देखना है कि सेक्सुअल असॉल्ट था या सेक्सुअल असॉल्ट नहीं था, ये आपका क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है, not a question of law. चलिए अब लास्ट सेक्शन है आज का, पनिशमेंट फॉर सेक्सुअल पनिशमेंट फॉर सेक्सुअल हैरेसमेंट किसको कहा जाता है, या अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट आप कर रहे हैं तो आपको कितनी सजा मिलेगी। चलिए तो आप सभी को बता देता हूं, अधिकतम 3 साल तक की सजा और फाइन आपको देना पड़ सकता है। तो लिख देता हूं, चलो मैक्सिमम 3 ईयर लिख दीजिएगा प्लस फाइन, मतलब 1 साल की भी सजा हो सकती है, 6 महीने की सजा हो सकती है, 1 महीने की सजा हो सकती है, जैसा जैसा आप चाहें। 3 साल तक की अधिकतम सजा आपको ये फब्तियां कसने की वजह से जाना पड़ेगा और जुर्माना भी आपको देना पड़ेगा। यस और no? I hope you got my point. Yes और नो? थम्स अप कर दें। लेक्चर पसंद आया हो तो बताइएगा जरूर, ऐसे क्लासेस और लेके आऊंगा, भले ही महीने में 10 क्लास ही लूं, 7 क्लास लूं, 5 क्लास लूं, बट जो क्लास लूंगा आपके लिए एकदम बेनिफिशियल, मेंस और प्री को मिलाते हुए लूंगा। अब देखो आप यहां पर जुड़ सकते हैं, कहां पर जुड़ सकते हैं मेरे साथ? Linking laws, linking laws Anoop sir के नाम से ये टेलीग्राम चैनल है। यहां पर आप अगर, मैं आपको अभी एक लिंक शेयर कर दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके इसका पीडीएफ आप ले सकते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। यहां पर ये टेलीग्राम ग्रुप है जहां पर मैं आप सभी को मिलूंगा, आपसे मेरा संपर्क रहेगा। हम फिर से कोई भी इंफॉर्मेशन होगी इसी ग्रुप में डालूंगा और आप लोग आ सकते हैं। अच्छा जी, अगले, अगला भी अब जो पार्ट है आप सब पढ़ लीजिएगा, ये सब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, आप लोग कर सकते हैं। अब मैं कुछ चीज़ें बता देता हूं, आपकी कोई बात हो तो आप लिख सकते हैं। कल मैं सुबह 11 बजे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट कराऊंगा, वो भी साथ साथ करते रहिए। दो सब्जेक्ट को मैं वाईटी पर लेके आ रहा हूं, पहला ये चलेगा, दूसरा एनआई एक्ट चलेगा, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट। देखिए ये मैं आपको बता भी देता हूं, द निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881, 4 मार्च को कल सुबह मैं आप सभी को 11 बजे मिलूंगा। मैं फिर से आप सभी को क्या बोलूंगा, a very good good morning to all of you. चलिए मैं देखता हूं कॉन्स्टिट्यूशन के लिए मैं बात कर लूंगा, निश्चिंत रहिए, जो अभी सब्जेक्ट्स पढ़ा रहा हूं उसको एंजॉय करिए, मैं देख लूंगा फ्यूचर में। प्लीज आप यहां पर आइए। हाँ, रिमेनिंग सेक्शंस थोड़े बहुत और मैं सलोनी जी फ्यूचर में ट्राई कर लूंगा, ठीक है। लिप्सा जी क्या कह रही हैं, सर आपका तरीका बहुत अच्छा है पढ़ाने का। Okay thank you so much, कोशिश करूंगा और अच्छे से पढ़ाऊं। एनआई एक्ट लगभग अच्छे से डेप्थ में पढ़ाऊंगा, एनआई एक्ट, एनआई एक्ट बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा, आप निश्चिंत रहिए। एनआई एक्ट की 2 क्लास बैक टू बैक आएगी। तो चार बजे, कल 4 तारीख है, 11 बजे मैं मिलूंगा linking laws पर, ओके, यही unacademy के platform पर। इसके अलावा बता देना चाहता हूँ, free all India judiciary scholarship test है मार्च 5 2012, जिसको आप एंजॉय करिए। These are the selections, congratulations to all of you. And features जो आपको दिए गए हैं, देखिए क्या क्या फीचर्स हैं हमारे। Learn from top educators, UP, Bihar, Haryana, Chhattisgarh, सबके लिए आएंगे जी, ठीक है। एंड आपको बता दूं 18 तारीख से एक बैच भी चल रहा है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर मैं anoop upadhyay आप सभी के लिए सुबह 6:30 बजे मिलता हूं। यस और नो?
ठीक है कपिल जी, कोशिश करता हूं। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट थोड़े दिन वेट कर लो, इतने दिन किया है, करा दूंगा। ओके, आगे की बात, रिसेंट LINKING अचीवमेंट्स में LINKING सिविल जज के ये सिलेक्शंस हैं। Special क्लास के फीचर्स की बात की जाए तो interactive live classes, polls for learners, raise hand, never miss class, lecture notes, any time anywhere facilities are there, the you can opt these facilities. Plus की बात करें तो 6, 12, 18, 24 मंथ्स के कोर्सेज, आइकॉनिक में 6, 12, 24 मंथ्स के कोर्सेज हैं, जहां पे आप LINKING कोड यूज करके Subscription ले सकते हैं। प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structure courses. और आइकॉनिक की बात करें दोस्तों, अरे देवता मैं नहीं पढ़ सकता, समझो। आइकॉनिक की बात करें तो personal guidance, test test analysis, study planner, experts की गाइडलाइन प्रोवाइड की जाती है। अब आगे की बात, these are the points which I had discussed with you and I hope आप सभी को अब समझ में आ गया होगा एंड uh, पूरा परफेक्टली क्लियर हो गया होगा। सो डियर स्टूडेंट्स, फिर मिलेंगे हम लोग। pocso की पीडीएफ अभी मैं आपको एक लिंक शेयर कर रहा हूं ग्रुप में, जहां पर क्लिक करके 10 मिनट बाद आप ले सकते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। आई होप मैं आपको उम्मीदों पर जरूर खरा उतरा होऊंगा और फ्यूचर में भी और एक्ट्स ऐसे लेके आऊंगा। कल मिलते हैं सुबह, कल मिलते हैं सुबह 11 बजे यहीं पर आप सभी के साथ। मैं Anoop Upadhyay आप सभी से विदा लेता हूं। सभी को मेरी तरफ से जय हिंद एंड जय Bharat. Thank you, have a nice day.